हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? आई होप सब लोग क्लास एंजॉय कर रहे हैं और बहुत ही बहुत ही इंटरेक्टिव, बहुत ही बच्चे, मैं तो मतलब जितना मैं सोचता हूं ना उससे ज्यादा प्यार तुम लोग देते हो। मैं कमेंट बॉक्स कभी कभी देख रहा होता हूँ, बच्चे भरे पड़े, मुझे पता है मैं सबको रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा, बट हाँ मैं ट्राई करता हूं कि सबके कमेंट्स जरूर देख लो बेटा। और ये सारी चीज़ें ना हम जो कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें जो छोटे छोटे लेवल्स पे हम जाके छोटी छोटी चीज़ें माइक्रोस्कोप पे देख रहे हैं ना बेटा, ये मैं लिख के देता हूं तुझे कि तेरे एग्जाम में, तेरे रिजल्ट में बहुत ही ज़्यादा रिफ्लेक्शन लेके आएगा। जब एक साल बाद जब तेरा एग्जाम होगा, दस महीने बाद, बारह महीने बाद, जब भी एग्जाम होगा ना बेटा, तू अपने आप का बेस्ट वर्जन निकल के बाहर आने वाला है। होता ना कि डॉक्टर बनना है तो सबसे बेस्ट डॉक्टर बनना है, ठीक है, सबसे बेस्ट कॉलेज से पढ़ना है, सबका टारगेट। कुछ लोग तो इंस्टाग्राम पे सब मैसेज किए जा रहे हैं कि सर ये है, ये है। अच्छी बात है बेटा, अच्छी बात है। मुझे पता चला कि इंस्टाग्राम का फेक अकाउंट भी है, वो भी मुझे पता चला कि भाई वो भी एक है, ठीक है, जो भी है यार, आप, आप अपने हिसाब से देख लो। मुझे कमेंट सेक्शन में सबके चाहिए, सबके बहुत ही प्यार है, बहुत ही अच्छा कर रहे हो आप सब लोग। देखो हर एक टीचर का अपना अपना एक तरीका है, आपका भी, हर एक बच्चे का अपना अपना तरीका है पढ़ने का। कुछ लोगों को लगता है कि सर ज़्यादा पढ़ना चाहिए, कुछ लोगों को लगता है नहीं सर थोड़ा ज़्यादा हो रहा है। मैं सबके लिए एक ही बात बोलूँगा कि यार देख, तुम्हारे पास रिकॉर्डेड लेक्चर है, तुम्हें अगर लगता है कि सर वीडियो लेंथ ज़्यादा होती है तो तुम एक काम करा करो, एक घंटे देख के फिर थोड़ा चाय पानी पी के या थोड़ा सा रेस्ट करके फिर से देख लो, ज़्यादा बेटर है। कुछ लोगों की राइटिंग स्पीड बहुत स्लो होती है तो वो क्या करते हैं, लिखने में बहुत टाइम ले लेते हैं। मैं आपको ये भी नहीं बोलूँगा कि आप लिखने का टाइम मत लो, लेकिन हाँ हो सकता है कि आपको स्पीड बढ़ानी पड़े अपनी खुद की, तो अब बढ़ाइए। रीजन कि सर आप ये मत सोचिए कि मैं अपने कंफर्ट जोन में रहूंगा तो मेरा सिलेक्शन होगा, नहीं होगा भाई। आपके कंफर्ट जोन में रहने से आपका सिलेक्शन नहीं होगा, इस बात को गारंटी रख लो। मैं इस स्टेज पे जो पढ़ा रहा हूं उस पर ऑब्वियस आपको ही पता है कंपटीशन यहीं पे है, ज्यादा है कंपटीशन, यहीं पे आपको दिख रहा होगा कि यार कैसा कंपटीशन है, ऐसा कैसा कंपटीशन है, बच्चे बच्चों बीच में लगा हुआ है। कमेंट में देखो आपको पता चल जाएगा, कोई बच्चा एकदम तीन सेकंड आंसर दे रहा है, कोई बच्चा अलग टेक्निक से सोच रहा है। मुझे तो बहुत एक दो कमेंट्स मैंने अच्छे से देखे तो उसमें पता चला कि वो बच्चे ने अच्छा, उसने अपने तरीके से सोचा, उसने आंसर भी निकाल दिया कि हाँ सर मैं ऐसे सोच रहा था, मेरा आंसर ऐसा। बहुत अच्छी बात है, मतलब मैं नाम नहीं लूंगा या ना किसी का वो नहीं कर रहा हूं, बट एक बता रहा हूं। सोचो हमारी क्लास में भी ऐसे बच्चे बैठे जो मैं बोल रहा हूं कि ऐसे सोचो, बोल रहा है कि नहीं सर मैं ऐसे भी सोच रहा था, मेरा आंसर आ गया। बहुत अच्छी चीज है। सोचो ना आपकी क्लास में ऐसे लोग हैं, आपकी क्लास में ऐसे लोग हैं कि जो 700 प्लस लेके आने की तैयारी कर रहे। मैं देख रहा था कुछ कुछ लोगों का कि हाँ सर ये मेरा टारगेट है, मैं एम्स दिल्ली जाना चाहता हूं, मेरा ये टारगेट है, मेरे से कुछ गलतियां हुई हैं, मैं सुधारने की कोशिश करूंगा। कुछ लोग इलेवन ट्वेल्थ अभी करके आए, कुछ लोग एक साल रिपीट करके आए, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, मेरे लिए सब बराबर है। और सबको मैं अभी से बोलता हूं, सबको मैं प्यार से बता रहा हूं बेटा, तुम सब सिलेक्शन, मैं हमेशा तुम पे यकीन करता हूं, मैं, मैं अपने हर एक स्टूडेंट पे हमेशा बोलता हूं बेटा कि तुम पे हमेशा मेरा यकीन है कि तुम सब अच्छा करने वाले हो। बस ये डिसाइड कर लो कितना अच्छा करना है।
कितना अच्छा करना है, कितना और अच्छा करना है, और कितना बेटर कर सकता है, और कितना बेटर वर्जन हो सकता है तो अपना, उसको सोचो। क्योंकि ना सब लोग क्या करते हैं कि अरे सर मैं तो ये कर रहा था, देखो अब लेक्चर 7 पे आ गए, आपका 2 क्लास 3 क्लास में चैप्टर खत्म हो जाएगा, सबसे बेसिक चैप्टर, सबसे ज्यादा यूज होने वाला चैप्टर, यकीन भाई इसको मैं क्या ही बताऊं इसका एप्लीकेशन, आपको कहीं भी जिंदगी में पढ़ोगे कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स आपको हर एक जगह मिल जाएगा। अच्छा कुछ लोगों का कमेंट देख रहा था, सर सॉल्यूशन में नहीं पढ़ाओगे? भाई पढ़ाऊंगा, लेकिन उतना टाइम नहीं लगाऊंगा जितना टाइम यहां लगा दिया है कि सर एक एक लाइन समझा रहा हूं किसका मीनिंग ये होता है, इस लाइन का मीनिंग ये होता है, वैसे नहीं समझाऊंगा ऑब्वियस है, क्योंकि ऑब्वियस मैं ही पढ़ा रहा हूं तो मैं ये बोल सकता हूं बेटा आप वहां पर रिवाइज करो, और आप भी यकीन बैच से हो तो बेटा आपको पता है रिवीजन आप ही को करनी है, मैं 4 बार रिपीट कर दूं उससे आपका रिवीजन नहीं होगा, आप ही को करना है। तो कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स वहां भी पढ़ाई जाएगी, वहां पे कुछ और ऐड कर दिया जाएगा। लेकिन अभी के लिए आ, कुछ लोगों का था कि सर नॉर्मलिटी आपने बोला कहीं रिडॉक्स में पढ़ाओगे क्या, भाई देख अभी क्या है एनसीईआरटी का ऑब्वियस है, आप होता है ना कि रेफरेंस बुक ठीक है आप पढ़ो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन एनसीईआरटी का जो सिलेबस है एनसीईआरटी में देखिएगा तो एन फैक्टर जो होता है, एन फैक्टर रिडॉक्स रिएक्शन में आता है, तो हम वहां पे करेंगे ना तो हमें ज्यादा मजा आएगा रिडॉक्स रिएक्शन में। रीजन कि वहां जब करेंगे तो उस टाइम तक अपने पास क्या हो जाता है कि आपको पता चल जाता है कि ये एसिड है, इस तरह से रिडॉक्स रिएक्शन हो रही है, ये जो बॉन्ड है, ये जो बॉन्ड है ये पोलराइजेबल है, ये बॉन्ड में इलेक्ट्रॉनिक डिफरेंस ज्यादा है, तो आपको आसानी से पता चल जाता है यहां से यहां से टूटेगा, यहां से बॉन्ड टूटेगा, ये सब चीजें अपने को क्लियर रहती हैं। इसलिए मैंने आपको बोला वहां ऐसा कुछ नहीं कि आपको नॉर्मेलिटी अभी समझ में नहीं आएगी, ऐसा कुछ भी नहीं है आपको, इसलिए अभी नहीं क्योंकि नॉर्मेलिटी के क्वेश्चन आए हुए काफी टाइम हो गए और आते भी नहीं। आज के टाइम पे एनसीईआरटी ने उसको ऑलमोस्ट रिमूव कर रखा है, तो आपके आते भी नहीं है, इसलिए बोल रहा हूं आप उसकी टेंशन ज्यादा मत लो, आपको कराई जाएंगी, इस बात पे यकीन रखो और सारी चीजें होंगी, डोंट वरी। आपको ये सोचना भी नहीं अरे सर ये छूट गया वो छूट गया, अरे भाई आती हैं, आप टेंशन मत लो। मुझे बोला गया कि सर ये अब हम सेवंथ लेक्चर में आए तो आज हमारा कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स क्लास इलेवेंथ के एनसीईआरटी के हिसाब से हम अपना कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स आज फिनिश करेंगे और बहुत ही इंजॉय करते हुए, आई होप सब लोग इंजॉय कर रहे हैं। लेकिन एक चीज मैंने देखी है थोड़ा सा कि भैया सब लोग थोड़ा थोड़ा इंजॉय तो कर रहे हैं, लेकिन अब थोड़ा थोड़ा मैं देख रहा हूं कुछ कुछ चीजें जो मुझे ऑब्जर्व होती हैं कि अगर, अ, पांच क्लास पहले की चीज अगर मैं पूछूं, अगर ऐसे अब टेंशन मत लो, ठीक है ना, किसी ना किसी दिन तो मैं लाइव आऊंगा और उस दिन मैं पक्का पूछूंगा आप लोगों से, ठीक है ना। तो उस दिन मैं बोल रहा हूं कि कुछ लोगों को मैं बोल रहा हूं, थोड़ा सा आप वीडियो देख रहे हो तो आपसे एक दो रिक्वेस्ट है, एक बार बैठ के बस मुझे ये बता दो, एक बार सोचो और सम-, सही में कमेंट बॉक्स में करके बताना कि मुझे कौन-कौन से कॉन्सेप्ट्स याद हैं। पहला कॉन्सेप्ट मैं बोलता हूं, मुझे बताना, मैं अभी चार पांच कॉन्सेप्ट का नाम लेता हूं, मुझे बताना कि सर ये पांच में से चार याद हैं, मैं अभी के अभी क्वेश्चन कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं। बेटा अपनी मन की बात लिख दिया करो, ठीक है ना। मैं तुम्हें सही बता रहा हूं, उसमें पचास हजार कमेंट होते हैं तब भी मैं पढ़ लेता हूं, मैं स्क्रॉल करता जाता हूं, देखता जाता हूं, हाँ हाँ यार ये अच्छा अच्छा ये चल रहा है, ये चल रहा है, ये चल रहा है, ठीक है, कुछ मेरे बारे में अच्छा होता है, कुछ किसी और के बारे में अच्छा होता है, सबका, सबको मुझे पढ़ रहा होता हूँ, मुझे इसमें कोई दिक्कत है, मुझे बहुत ही मतलब अनएक्सपेक्टेडली यार तुम सबका बहुत ही प्यार है, मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है तुम लोगों को मिलके, तुम लोगों से कमेंट्स में बात करके।
मैं ये बात कर रहा हूं, आप मुझे बस कुछ कॉन्सेप्ट्स बताओ, कुछ कॉन्सेप्ट्स मुझे बताओ। चलो मैं पहला कॉन्सेप्ट का नाम लेता हूं, आप मुझे बताना पहला कॉन्सेप्ट आप सब लोगों में से कितने लोग याद कर चुके हैं। चुपचाप अपनी कॉपी में सोचना, एक बार दिमाग बंद करके सर ये बोल रहे ये कॉन्सेप्ट मुझे याद आ रहा है या नहीं। आज मैं याद नहीं करवाऊंगा, आप याद करोगे खुद के दिमाग में कि सर मुझे ये वाला कॉन्सेप्ट आता है, मुझे ये वाला कॉन्सेप्ट आता है। पक्का शुरू करें क्या? रिकैप करना शुरू करें, अपनी कहानी को शुरू करते और रिकैप करना शुरू करते ही कहानी अभी तक कहां आई है। आज सेवेंथ क्लास में तो कहानी अब तक कहां आ चुकी है। बेटा देख, पहली चीज मैं तुझे याद दिलाता हूं, मुझे बताएगा मिनिमम मॉलिक्यूलर मास का कॉन्सेप्ट क्या होता था, याद आ रहा है क्या? मिनिमम मॉलिक्यूलर मास, अगर मैं किसी का बोलता हूं कि मेरे पास चार परसेंट, अ, सल्फर है या चार परसेंट आयरन है तो क्या होगा, ये समझ सकता है, क्वेश्चन कर लेगा इसके क्लास में पक्का। चलो पहला कॉन्सेप्ट। दूसरा कॉन्सेप्ट, जिन लोगों का पहला कॉन्सेप्ट याद आ गया कि हाँ सर चार परसेंट दस परसेंट जो भी दोगे मैं मिनिमम मॉलिक्यूलर मास निकाल सकता हूं, बेटा आप अपने पास एक चीज याद रखो, आप बहुत सही चल रहे हो। Second one, second concept, empirical और मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, इसके सर कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं? सर सब कुछ याद आ रहा है कि इंपेरिकल फार्मूला निकालना होगा, अगर मास दिया है तो कैसे निकालूंगा, अगर मास का रेशियो दिया है तो कैसे निकालूंगा, अगर मुझे, अगर मुझे एटम्स दे दिए जाएं या मॉलिक्यूल्स दिए जाएं तो कैसे फार्मूला निकालूंगा, ये सब याद आ रहा है क्या? देख लो, सेकंड कॉन्सेप्ट बता रहा हूं, याद आ रहा है पक्का, श्योर हो? चलो तीसरा कॉन्सेप्ट याद करो। तीसरा कॉन्सेप्ट, आज बेटा रिवीजन तुम खुद कर रहे होगे, तुम खुद कर रहे होगे, जिन लोगों को दिक्कत आ रही है फटाफट अपना वीडियो पॉज करके पेज पलट लो, ठीक है, वीडियो पॉज करके पेज पलट लो यार अच्छा सर ने ये बोला मुझे एक बार देखना चाहिए। जिन लोगों को अभी थर्ड कॉन्सेप्ट का नाम ले रहा हूं, जिन लोगों को याद आएगा मुझे बताएंगे सब लोग कि हाँ सर मेरे थर्ड कॉन्सेप्ट भी क्लियर है, ठीक है ना। मुझे कमेंट बॉक्स में ऐसा चाहिए, फर्स्ट कॉन्सेप्ट सर आपका minimum molecular mass clear, second concept आपके पास क्या था empirical molecular formula clear, third concept का नाम ले रहा हूं, मुझे कितने लोग बता सकते हैं, कितने लोग बता सकते हैं कि W by W, V by V, W by V और V by W, mass by volume, volume by mass, mass by mass, volume by volume, ये चारों लाइंस का मीनिंग क्लियर है? कितने लोग हो? पक्का हो जाएगा, ये तीसरा कॉन्सेप्ट हो जाएगा, याद आ रहा है, श्योर हो? चलो फोर्थ वन, फोर्थ कॉन्सेप्ट, पांच कॉन्सेप्ट का नाम ले रहा हूं आज, पांच कॉन्सेप्ट आपका रिवीजन करवाना है, ठीक है। आज आपको होमवर्क दे रहा हूं पांचों के पांच कॉन्सेप्ट, जिन लोगों की रिवीजन है बहुत अच्छी बात है, ठीक है। पांच, सॉरी, तीन हो गए ना, चौथा कॉन्सेप्ट अपने पास, चौथा, अ, नहीं नहीं, इंपेरिकल फार्मूला हो गया, अ, ये हो गया क्या नाम था, मिनिमम मॉलिक्यूलर मास हो गया, इंपेरिकल फार्मूला हो गया, W by W, V by V हो गया। चौथा कॉन्सेप्ट का नाम ले रहा हूं, फोर्थ कॉन्सेप्ट का नाम ले रहा हूं, ड्यूलॉन्ग्स एंड पेटिट्स लॉ। क्या होता था Dulong's and Petit's law? Dulong's and Petit's law याद हो जाएगा पक्का? चलो बहुत बढ़िया, अगर आपको याद है तो बहुत अच्छी बात है। चलो मुझे पांचवा कॉन्सेप्ट बताओ। पांचवा कॉन्सेप्ट जो मैं नाम लेता हूं ना, फटाफट सोचना कि सर मैं याद कर पा रहा हूं या नहीं याद कर पा रहा। पांचवा कॉन्सेप्ट का नाम है मेरे पास और वो कॉन्सेप्ट होगा, तुम सब लोग शायद आसानी से सोच रहे होगे क्या होने वाला है, क्या होने वाला है। चलो एक पांचवा कॉन्सेप्ट बताता हूं। आप पांचवें कॉन्सेप्ट में मुझे बताओ, आप सब लोग क्या वाई मैप बना सकते हो मोल्स का? जो मैंने वाई मोल्स बनाए थे, वाई मैप बनाया था कि सर अगर मोल बीच में रख दें तो मॉलिक्यूल्स निकाल सकता हूँ, मोल्स बीच में रख दें तो मास निकाल सकता हूँ और मोल्स का वॉल्यूम के साथ रिलेशन निकाल सकता हूँ। वो वाई मैप बना सकते हो आप सब लोग, पक्का? एक काम करो ना बेटा, ऑनेस्टली अभी एक काम करो, पेज पे ना ड्रॉ करके देख लो। मुझे ये पांचों कॉन्सेप्ट ना कमेंट बॉक्स में चाहिए कि sir minimum molecular mass concept clear है, एम्पेरिकल मॉलिक्यूलर फार्मूला क्लियर है, दूसरा तीसरा अगर सर वास W by W volume by volume ये सब लिखते हो तो मेरा क्लियर है। चौथा टर्म अपने पास वाई मैप और सॉरी पांचवा वाई मैप था, चौथा मेरे पास क्या था मैं खुद ही भूल गया यार, चौथा, चौथा मैंने नाम लिया था उसका, आ, कौन सा कॉन्सेप्ट था यार, आ, अभी नाम लिया था मैंने, चलो अब चौथा कॉन्सेप्ट भी तुम ही लिख के भेजो, मैं कमेंट बॉक्स में देखूंगा, ठीक है ना। मैंने चार कॉन्सेप्ट बोले थे कि मास बाई मास और इसके बारे में बताना था, ठीक है। तो ये पांचों कॉन्सेप्ट आपको याद आ रहे हैं क्या? श्योर हो? एक्चुअली दिमाग में यार भूल गया, चलो कोई बात नहीं। तो ये पांचों के पांचों कॉन्सेप्ट्स पक्का। अच्छा फिर हम आते हैं लास्ट क्लास में। लास्ट क्लास में हमने क्या करना शुरू किया, हमने देखना शुरू किया मोल फ्रैक्शन, हमने देखना शुरू किया कि सर मोलैरिटी क्या होती है, फिर हमने देखना स्ट्रेंथ क्या होती है, ये सारी चीजें हमने देखनी शुरू करी थी। लेकिन सर सबसे काम की चीज हमने कल देखना शुरू किया और थोड़ा सा रिवीजन करके देखे, थोड़ा सा रिवीजन करके देखें तो स्ट्रेंथ देखा था। स्ट्रेंथ का यूनिट क्या होता था, ग्राम पर लीटर होता था। सर हमने क्या देखा था, मोलैरिटी स्टार्ट कर दी थी और मोलैरिटी में हमने देखना शुरू किया था मोल्स पर लीटर देखना शुरू कर दिया था। फिर हमने क्या देखना शुरू किया था, हम लोगों ने देखना शुरू किया मोलैरिटी स्ट्रेंथ हो गया। फिर हमने देखना शुरू किया था मोल फ्रैक्शन क्या होता है, और मोल फ्रैक्शन में आप सब लोगों ने बता भी दिया था कि सर काई से रिप्रेजेंट करेंगे मोल फ्रैक्शन की वैल्यू हमेशा मोल फ्रैक्शन हो, मास फ्रैक्शन हो, वॉल्यूम फ्रैक्शन हो, सब कुछ निकालना शुरू कर दिया था। मेरे लिए तीन मेजर थे, इसलिए मैं इन तीनों मेजर को याद दिला रहा हूं, पक्का। अच्छा फिर आज कुछ लोग बोलेंगे अरे सर क्वेश्चन नहीं करा रहे, आज मैं खजाने में कुछ अच्छे क्वेश्चंस लेके आया हूं, करने को तैयार हो? पक्का? चलो आज खजाने के पहले ये वाली चीजें हम आएंगे फिर से कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में, बट आपके लिए आपको, अ, रिवाइज करते हुए, आपको रिवाइज कराते हुए कुछ क्वेश्चंस देना चाहता हूं और कुछ कॉन्सेप्ट्स रिवाइज कराना चाहता हूं। आज बेसिक्स के सबसे पुरानी क्लास के, सबसे पहली क्लास के, दूसरी क्लास के आज कॉन्सेप्ट रिवाइज कराने वाला हूं और देखता हूं आज कितने क्वेश्चन। ये तो पांच कॉन्सेप्ट्स हो गए बेटा, पांचवा चौथा मैं अभी भी याद नहीं आ रहा मुझे, ठीक है, पांच कॉन्सेप्ट्स हो गए। और उसके अलावा सर ये क्वेश्चंस मुझे बताओगे कितने लोगों के सही हो रहे हैं। बस आज वर्ड्स का गेम है और आज कॉन्सेप्ट जो है ना अपने को देखते हैं किसको कितना रिवाइज होकर मिलता है, पक्का। चलो भाई मेरे क्वेश्चन, मेरे खजाने का पहला क्वेश्चन देखते कौन कौन अटेम्प्ट करेगा। ध्यान से पढ़ना बेटा, पहले बता रहा हूं। आज जो क्वेश्चंस है ना पहली दूसरी क्लास के हैं, नंबर ऑफ एटम्स, मॉलिक्यूल्स, इस तरह की चीजें वो सब लोग जानते हो, सब लोग कर भी सकते हो, तो चुपचाप देखो मुझे ये बताओ सर पहला कॉन्सेप्ट क्या था अपने पास। ये क्वेश्चन देख लो अपने पास, atomic mass of an element is a. Please बेटा लिख लेना, लिख दे, आपको आराम से दिख भी जाएगा बाद में। पहले क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश करो, एग्जाम हॉल में लिखा हुआ मिलता है, आप ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करके देखो क्या ये क्वेश्चन कर सकते हो क्या।
अगर इस तरह की लैंग्वेज में मिल जाए कि एटॉमिक मास क्या दिया है ए, सर एलिमेंट एग्जिस्ट करता है ट्राई एटॉमिक गैस के फॉर्म में, तो सर इसका मास मान लो एक्स एलिमेंट है तो इसका क्या हो जाएगा, मोलर मास कितना हो जाएगा, निकाल के देखो भाई जिसका भी आ सकता है, मोलर मास क्या हो जाएगा। सर इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन आंसर टिक कर सकते हो क्या भाई साहब, जो लोग भी कर सकते हैं ना, बहुत ही बेटा बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज आप सामने हो। अगर आप इस तरह क्वेश्चंस करने पे आ गए बहुत ही मजा आने वाला है आपकी लाइफ में। इसका आंसर मोलर मास कितना हो जाएगा, थ्री है। Sir given mass number of moles कैसे निकालते हैं, number of moles X three कैसे निकालते हैं, given mass upon molar mass. Given mass कितना है, डब्ल्यू डिवाइडेड बाई, तो डब्ल्यू डिवाइड बाई, तो correct formula of number of moles क्या आ जाएगा, डब्ल्यू बाई थ्री ए। और सर मेरा आंसर क्या हो जाएगा, B option is the correct option. कितने लोगों का सही आया? देख बेटा ये, ये चीजें ना, अब देख मैं जानबूझ के ना आज मैंने ग्राम मास कुछ लिया ही नहीं है। रीजन मैं चाहता हूं तेरा कॉन्सेप्ट रिवाइज हो, और कॉन्सेप्ट में ना देख बहुत सारे लोग ना 10 ग्राम 20 ग्राम देता तो सब लोग हाँ हाँ सर आसान से। क्वेश्चन ऐसा भी दिया जा सकता है जहां पे कोई वैल्यू ना हो, जहां पे कोई वैल्यू ना हो और क्वेश्चन में वैल्यू पूछी जा रही हो, कैसे, तो इनके टर्म्स में। जरूरी नहीं हर एक का 10 और 20 आंसर आए, आप किसी का भी निकाल सकते हो पक्का। तो देख लो अपने पास एटॉमिक मास एक एलिमेंट का दिया था, वो एलिमेंट ट्राई एटॉमिक गैस की तरह था, तो एक्स थ्री मान लिया, एक्स क्यू मान लिया, भाई एक्स हर जगह मैथ्स में यही बोलते हैं, फिजिक्स में यही बोलते हैं, तो एक्स थ्री मान लिया, तीन एटम्स हो गए, तो मोलर मास कितना होगा, तीन एटम्स का, एक एटम का ए है, तीन एटम्स का कितना होगा थ्री ए, तो sir mass upon given mass upon molar mass, answer आ गया पक्का। देख बेटा कितने सही सही क्वेश्चन लेके आया हूं मैं तेरे लिए खजाने से। ये क्वेश्चन बेटा, ये क्वेश्चन बता, ये क्वेश्चन मैं चाहता हूं बेटा सही में थोड़ा सा ट्राई कर, नीट में इस तरह के क्वेश्चन बहुत ही आसानी से और सबसे देख जो लोग डरते हैं ना क्वेश्चन से, वो डर हटाना है मुझे। मैं चाहता हूं तू हर एक टाइप के क्वेश्चन के लिए प्रिपेयर्ड रहे। ये क्वेश्चन देखो बेटा, आप ट्राई करो, आपको जब सॉल्यूशन देखो ना आपको अफसोस होगा, इसलिए बोल रहा हूं आप ट्राई करो और अच्छे लेवल पे ट्राई करो बेटा। क्या बोला जा रहा है, एक गैस है क्या एक्स एच टू, एक गैस है एक्स एच टू जिसका मास कितना दिया है 34 ग्राम, इसका मास कितना दिया गया है एक मोल का 34। भाई साहब एक्स का मास तो नहीं पता, अरे नहीं पता तो कोई बात नहीं ना, ये तो पता है कि सर इस 34 किसके इक्वल होगा, एक्स के मास प्लस हाइड्रोजन के इक्वल, और हाइड्रोजन कितना है 2, तो सर एक्स की वैल्यू यहां से कितनी आ गई 32 आ गई क्या सर, एक्स की वैल्यू 32 आ गई। अब बोल रहे हैं कि मोलर मास ऑफ 103 बताओ, 103 बताओ, तो 103 में अब x का मास कितना है 32 और ऑक्सीजन का कितना है 16 इंटू थ्री। सर इसको कैलकुलेट करोगे कितना आ जाएगा, 80 ग्राम आ जाएगा, तो ये आंसर आ गया, 80 ग्राम आ जाएगा तो ये आंसर हो जाएगा, 80 ग्राम आंसर हो जाएगा। सर देख कॉन्सेप्ट कैसा है और क्वेश्चन कैसा है, कॉन्सेप्ट के नाम पे कुछ भी नहीं। आज सारे के सारे ट्रिकी चीज लेके आया हूं मैं आपके लिए, अपने खजाने में ना आज बहुत ट्रिकी ट्रिकी चीज लेके आया हूं और उम्मीद करता हूं इस सब के सब करके आएंगे पक्का, सब के सब इस तरह के क्वेश्चंस आप कर सकते हैं पक्का। देख लो भाई, कुछ नहीं, पहले वाले से एक्स का मास निकाला, दूसरे में 103 का मास निकाल दिया। सर एक्स क्या है मुझे नहीं पता, नहीं जानना है मुझे, मुझे मतलब भी नहीं है एक्स क्या है, मुझे नहीं फर्क पड़ता, मुझे अपना क्वेश्चन करना है भाई, मुझे अपना नीट क्रैक करना है, मुझे क्या फर्क पड़ रहा है कि एक्स कहां जा रहा है कहां नहीं जा रहा, ठीक है। चलो खजाने का दूसरा क्वेश्चन देखते, तीसरा क्वेश्चन देखते। बेटा ये क्वेश्चन देखो 124 ग्राम ऑफ, 124 ग्राम ऑफ, ये थोड़ा सा ना इधर हो गया, चलो कोई बात नहीं। 120, जिन लोगों को थोड़ा देखने में दिक्कत आ रही है, 124 ग्राम ऑफ P4 दिया हुआ है। अगर आपको क्वेश्चन में 124 ग्राम ऑफ P4 दिया हुआ है, अगर 124 ग्राम ऑफ P4 दिया है, 124 ग्राम P4 दिया है, सर आप मुझे बताओगे इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है, कौन सा स्टेटमेंट गलत है, निकाल सकते हो क्या? पहली बात, number of moles of P4 निकाल के देखो कितना होगा, 124 अपॉन 31 इंटू 4। क्यों? क्योंकि सर 124 इसका मास होगा, 100 mass given mass divide by molar mass, sir दोनों के दोनों कितने हो जाएँगे अपने पास 124। कितने मोल्स हैं, 1 मोल ऑफ P4 है और 1 मोल ऑफ P4 है, तो सर इसका मतलब कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, कितने मॉलिक्यूल्स होंगे, Na मॉलिक्यूल्स होंगे P4 के, Na मॉलिक्यूल्स होंगे P4 के, और सर एटम्स कितने होंगे, 4 Na atoms of phosphorus होगा क्या, 4 Na atoms of phosphorus होगा क्या? भाई सब देख लो अपने पास 4 Na atoms of phosphorus दिख रहा है, यस सर। सर एक मॉलिक्यूल ऑफ फास्फोरस नहीं, गलत बात नहीं भाई, ठीक है। 4 एटम्स ऑफ फास्फोरस, ये भी गलत बात हो गई sir. Na molecules of phosphorus, yes, तो मेरे पास क्या आंसर होगा, third and second, second and third is the correct option, B option is the correct option. जो लोग बेटा कर पा रहे बहुत ही शानदार, आपका रिवीजन शानदार लेवल पे चल रहा है। आज मैं रिकैप आपको बोला ना, मैं आज से आपको कॉन्सेप्ट बता रहा था, 4-5 जो भी कॉन्सेप्ट बताए, अभी मुझे याद ही नहीं आ रहा तो मैं आपको 4 ही बोला या 5 बोला, मुझे भी नहीं याद, ठीक है। जो भी कॉन्सेप्ट बताए वो ट्राई करना कि सर आज वो रिवाइज करना है। दूसरा, आपको ये सारे क्वेश्चंस पहली और दूसरी क्लास के आज मैं रिवाइज करवा रहा हूं, इसलिए बोल रहे हैं ना हर एक क्लास में कुछ ना कुछ आपके साथ चलता रहेगा, बस आप इस साइकिल को फॉलो करते रहो, रिगरसली फॉलो करते रहो, आपको सारे कॉन्सेप्ट्स आपको दोबारा याद दिलाए जाएँगे। याद कर बेटा, मोल मॉलिक्यूल लिख रहा हूं, फिर मॉलिक्यूल से एटम मल्टीप्लाई करके लिख रहा हूं, क्योंकि मॉलिक्यूल से एटम में आएगा मल्टीप्लाई होता है, एटम से मॉलिक्यूल में जाएगा डिवाइड हो जाएगा, पक्का। चलो खजाने का एक और क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन सब लोग ट्राई करो, खुद से ट्राई करो यार, तुम्हारे लिए क्वेश्चन लेके आया। What is the ratio of, ratio of mass of O2 and SO2 if they contains equal number of molecules. Mass का रेशियो बताना है अगर इक्वल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स हैं गैस के तो। बताओ कैसे निकालोगे इस क्वेश्चन को? आज सर तगड़े तगड़े क्वेश्चन लेके आया हूँ मैं खजाने में। आज अपना बच्चा जो है ना, अपने नीट का होता है ना टॉपर बनने वाले क्वेश्चंस लेके आया कि 720 में 720 लाने के लिए जितनी चाहिए, जो सोचना होता है वो आप सोचो। मैं चाहता हूँ इसी क्लास में आप सोचो, किसी और किताब में या कहीं जाके पढ़ने की जरूरत नहीं, जो होगा यही होगा और यहीं से सिलेक्शन होगा। हमारा डायलॉग ना, सिलेक्शन होगा यहीं से, तो यहीं से होगा सिलेक्शन। अब देखो कैसे होगा, क्या करा जा रहा है, रेशियो ऑफ क्या बताना है, ratio of mass of O2 and SO2 कैसे, which contains equal number of molecules of each gas. मतलब सर अगर इक्वल मॉलिक्यूल्स हैं, भाई साहब एक बात बताना, एक बात बताना, इक्वल मॉलिक्यूल्स हैं, अगर इक्वल मॉलिक्यूल्स हैं इसका मतलब क्या हो जाएगा, कितने मॉलिक्यूल्स ले लूं बताओ? इक्वल मॉलिक्यूल्स है तो इसको लिखना चाहूं तो equal molecules of gas is equals to क्या लिख सकता हूं? इक्वल मोल्स लिख सकता हूं, इक्वल मोल्स लिख सकता हूं। याद करो एवोगैड्रोज लॉ, इक्वल मॉलिक्यूल्स लिख सकता, इक्वल वॉल्यूम लिख सकता हूं गैस का, ठीक है सर। लेकिन मेरा काम तो कुछ और है ना, मुझे कुछ निकालना है। मुझे क्या निकालना है? मुझे मास का रेशियो निकालना है। अगर दोनों के इक्वल मोल्स हो गए, let moles of, let moles of, moles of O2 and SO2 कितना हो जाए, इक्वल है तो क्या ले लेते हैं, एक्स ले ले। तो सर अब बताइए mass of, mass of, mass of O2 कितना होगा, मास ऑफ O2 कितना होगा, 32 टाइम्स एक्स। क्यों? क्योंकि एक, एक मोल का मास कितना है 32, O2 के मोल्स कितने x। Sir mass of SO2 कितना हो जाएगा, मास ऑफ SO2 कितना हो जाएगा, 64 टाइम्स एक्स। सर अब रेशियो लोगे O2 to, O2 to SO2, मास का रेशियो क्या आ जाएगा बेटा, मास ऑफ, देखना अपने पास देख ले भाई, आप कैंसिल आउट कर दो वन इज टू टू, तो सर रेशियो क्या आ जाएगा वन इज टू टू। क्या रेशियो आ जाएगा वन इज टू टू, क्या रेशियो आ जाएगा वन इज टू टू। बस हो गया। देख लो कैसे क्वेश्चन सोचने, आपको इसीलिए बोल रहा हूं ना, क्वेश्चंस का लेवल देखो, देखने का एंगल चेंज कर भाई, सारी चीजें चेंज कर जो लास्ट ईयर गलतियां करी हैं। ये क्वेश्चंस तुझे अपने को, मैं अगर खुद से बोलता ना तो खुद से कर बेटा, तुझे फिर वो लगता था अरे यार मैं कर लूंगा कर लूंगा कर लूंगा, होता नहीं। बेटर है कि साथ साथ कर, ट्राई कर, हर एक क्लास में ये ट्राई कर कि भैया मुझे करना है इस तरह के क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चंस मैं करूंगा पक्का। देख लो भाई साहब, कर लोगे, श्योर हो? अच्छा, किसने बोला सर खजाने का अगला क्वेश्चन करके, अभी लग रहा है ना बेटा कर लेगा पक्का, अगला क्वेश्चन करेगा ना पक्का, चल ठीक है। अब अगला क्वेश्चन करके दिखा भाई साहब, अगला क्वेश्चन खजाने का करके दिखाओ। ये क्वेश्चन बेटा one of the favourite question है, 0.2 moles of an unknown compound, जिन लोगों को थोड़ा सा actually 0.2 moles of an unknown compound weighs 5.6 gram, the unknown compound is, बेटा करके देख, इस क्वेश्चन का अलग लेवल पे मजा है, करके तो देख। ये क्वेश्चन सोचना NEET में आ गए तो कितना मजा आएगा तुझे, अगर तूने ये क्वेश्चंस क्लास में प्रैक्टिस कर रखी है कितना मजा आ रहा होगा ना। कह रहे यार सर क्या बात है सर, इस बार तो मतलब फोड़ गया है 720 में 720, हम तो 800 वाले लोग थे, ठीक है, वो तो एनटीए वालों ने रोक दिया, अदरवाइज सर आपने ऐसा पढ़ाया, पीडब्ल्यू ने ऐसा पढ़ा दिया, ऐसा पढ़ा दिया, 800 में 800 लेके आने वाले थे, वो तो हमने छोड़ दिया, एनटीए वाले बोल रहे थे मांग लो यार, ठीक है रख लो, खुश रहो, ठीक है, चलो भाई 720 पे काम कर लेंगे। ये देख ले बेटा कैसे काम करेगा सर। 0.2 मोल्स का, 0.2 मोल्स का मास कितना है, जिन लोगों का हो गया बहुत अच्छी बात है। 0.2 मोल्स ऑफ मास अगर कंपाउंड का कितना है, कंपाउंड का मास कितना है सर, इसका मास कितना होगा 5.6 ग्राम, इसका मास कितना होगा 5.6 ग्राम, 0.2 मोल का। तो सर यूनिटरी मेथड हमारा फेवरेट मेथड है, एक मोल का मास कितना हो जाएगा 5.6 डिवाइड बाई 0.2, सर पॉइंट से पॉइंट गया, ये कितना हो जाएगा 28 ग्राम। सर मोलर मास ऑप्शन में देखो कौन से गैस का मोलर मास 28 ग्राम है, कौन से गैस का है? N2 का 28 है, CO2 का 44 है, CO का कितना है? कार्बन 12 प्लस ऑक्सीजन कितना हो जाएगा? ऑक्सीजन कितना हो जाएगा? 16 हो जाएगा, सॉरी हाँ कार्बन 12। और अननोन कंपाउंड, इसमें दो दो आंसर, हाँ अच्छा किसी को लगे सर सर ये मैं बताना भूल गया था, इसमें दो दो आंसर लेके आएंगे हम लोग। N2O का क्या हो जाएगा? देख ये ऑप्शन तो हटा ही दे, ये ऑप्शन हटा दे। अब बोल रहा है कि sir carbon monoxide 0.2 mole of unknown compound gas 5.6, तो ये कितना हो गया तेरे पास 28, और 28 ग्राम इसका ही मास हो सकता है और इसका ही मास हो सकता है। ये मैंने दो ऑप्शंस वाला क्वेश्चन दिया था, मैं शुरुआत में बताना भूल गया था। तो बेटा जिनका भी ए और सी दोनों आएंगे दोनों ऑप्शंस क्या हो जाएंगे अपने पास, 12 प्लस 16 ये भी सही है, और ये कितना हो जाएगा 28। ए और C multiple choice type question मैंने जानबूझ के दिए थे आज कि हाँ थोड़ा देखते हैं किसी को कंफ्यूजन हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो आप देख लो अपने पास क्वेश्चंस में, सॉरी मैं शुरुआत में बताना भूल गया, अदरवाइज मैंने ये अंडरलाइन किया हुआ था कि इसमें बोलना है कि हाँ भाई under compound, under known compound कौन सा होगा, तो याद रख पक्का हो जाएगा। तो सर देख लो अपने पास question number A and C, option ऐसा भी तो दे सकता है कि ए होगा, ए एंड सी होगा, ऐसा भी तो दे सकता है। तो मल्टीपल चॉइस इसलिए करना है कि हाँ भाई पता चले। कुछ लोगों का रिक्वेस्ट है स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस का, बेटा आपको स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस भी मिल जाएंगे, असर्शन रीजन वाले भी क्वेश्चंस मिल जाएंगे। अभी देखते हैं, अगर अब मौका मिलता है तो हम फिर लाइव में मिलेंगे और वहां पे भरपूर धमाल मचाएंगे, भरपूर वाला, ठीक है ना। जैसे अभी जो कर रहे हैं ना उसमें क्विज वाला, पोल वाला अपने पास ऑप्शन दे दूंगा और हम जबरदस्त गेम खेल रहे होंगे। कौन बनेगा डॉक्टर केबीडी खेलने के लिए हम सब मिलेंगे एक बार, देखते हैं कब मिलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, अगला क्वेश्चन करके दिखाओ बेटा। अगला क्वेश्चन मैं बार बार मॉलिक्यूल से एटम, एटम से मॉलिक्यूल समझाता रहता हूं, आज मुझे करके दिखाओ। ऐसा क्वेश्चन मैंने पहले भी कराया है अमोनियम फॉस्फेट वाला। ये क्वेश्चन दिया हुआ है कि sir iron, iron F E two S O four whole thrice है, F E two S O four whole thrice है, आपको दिया गया है 7.2 मोल्स ऑफ ऑक्सीजन एटम। जो लोग कर सकते बेटा आप कीजिए, और जो लोग देख के सीखना चाहते हैं भाई साहब सीखिए। मेरे से बोला जा रहा है कि सर सल्फर के एटम्स बताइए। एक बात बताओ, ऑक्सीजन के एटम्स मैं क्या बता सकता हूं? सर ऑक्सीजन के एटम्स इतने दिए, एक मॉलिक्यूल में ऑक्सीजन कितने एटम्स हैं? यहां पे कुछ लोगों से गलती होती है, ऑक्सीजन का एक एटम कितना लेते हैं? चार। अरे भाई चार का ब्रैकेट करके कितना लिखा है? थ्री। तो सर एक बात बताओ, इसका अगर मैं पूछूं कि sir moles of, moles of iron sir ferric sulphate निकाल के दिखाओ, तो तुम क्या करने वाले हो बेटा? एटम दिया है, मॉलिक्यूल्स निकालना है, तो किससे डिवाइड करोगे sir? Zero point sorry seven point seven point two से 7.2 को किससे डिवाइड कर दोगे? 12 से। इतने मोल्स आ जाएंगे क्या? किसके मोल्स आ जाएंगे? आयरन सल्फेट के, फेरिक सल्फेट के आ जाएंगे। सर ऐसे निकाला तो सर कुछ नहीं, एक मॉलिक्यूल में कितने एटम्स हैं? 12 एटम है। किसके? ऑक्सीजन के। तो सर ऑक्सीजन के एटम दिए हैं, मॉल्स मॉलिक्यूल्स निकालने हैं, डिवाइड बाय 12।
और सर अब बताओ इससे क्या आ गया? सर इससे अगर किसी को लगता हो सर तो यूनिटरी मेथड कर ले भाई। अगर भाई देखो किसी को लगता नहीं सर मैं सोच नहीं पाऊंगा, तो एक काम कर भाई, ये लिख सकता है, ऐसे लिख सकता है कि सर 12 एटम्स प्रेजेंट हैं, 12 एटम्स प्रेजेंट हैं in one molecule of, in one molecule of iron F E two S O four whole thrice. तो सर एक एटम किस में प्रेजेंट होगा? वन बाई ट्वेल्व मॉलिक्यूल्स में। और सर 7.2 मोल्स किस में प्रेजेंट होगा? तो one by twelve into seven point two moles में। तो सर देखिए यहां से भी आंसर वही आएगा। लेकिन इतना लंबा टाइम कौन लगाता है भाई? NEET के स्टूडेंट हो तुम, मैं बार बार तुम्हें बोलता हूं तुम्हें चीजें सीखनी है वो जो विद इन सेकेंड हो पाए। ये नहीं कि अब ये ऐसा करोगे कोई दिक्कत नहीं, मुझे कोई दिक्कत नहीं, बट तेरे एग्जाम में तुझे दिक्कत होनी शुरू हो जाएगी। तुम्हें ही पता है एग्जाम हॉल में एक क्वेश्चन में ज्यादा टाइम लग गया ना, कॉन्फिडेंस की बैंड बच जाती है, आदमी अलग लेवल पे सोचना शुरू कर देता है। ठीक है, तो क्यों टाइम लगाना, ये इतना लंबा क्यों करना है? मुझे पता चल गया कि सर एटम से मॉलिक्यूल निकालना, डिवाइड करना होता है। अब क्या बोल रहा है, ये आ गया। अब बोल रहा है सल्फर के एटम बताओ, सल्फर का एक मॉलिक्यूल में सल्फर के कितने एटम्स है? 3। तो सर इसको कितना कर दूंगा, कितने से मल्टीप्लाई कर दूंगा, 3 से मल्टीप्लाई कर दूंगा। क्यों? क्योंकि सल्फर के एटम्स निकालने हैं। तो सर कितना हो जाएगा, 7.2 डिवाइड बाई, अ, 4 हो गया, और इसको करूंगा 1.8 मोल, क्या आ गया, सल्फर के एटम्स आ गए। अरे सर सल्फर के एटम्स क्या बोल रहा है, एनए में बताओ, तो 1.8 इंटू एनए लिख सकता हूं। देख बेटा तेरा पहला ऑप्शन आ रहा है क्या, 1.8 एनए आ रहा है, बस। जिन लोगों को फास्ट हो रहा है बेटा, आप बहुत सही डायरेक्शन में चल रहे हो। जो लोग भी देखो, हो सकता है किसी लोगों को सोचने में ज्यादा टाइम लगता है, मैं आपको भी बोल रहा हूं फास्ट लर्नर अच्छी बात है, स्लो लर्नर के साथ एक है कि आपको प्रैक्टिस बढ़ानी है। आप ना जैसे ये क्वेश्चन को दोबारा करो, तिबारा करो कि यार ये मुझे ये सीखना है, क्योंकि मेरी क्लास में ही कोई बच्चा है जो ज्यादा तेजी से कर ले रहा है, तो मैं भी तो वो बनूं। हाँ मैं स्लो सीखता हूं, मैं स्लो थोड़ा सा मुझे टाइम लगता है चीजों को प्रोसेस करने में, चीजों को सोचने में। कुछ लोग होते हैं, इसमें कोई बुरी बात नहीं होती। मैं हर एक टाइम बोलता हूं, मेरी क्लास में दोनों टाइप के लोग होते हैं। एक होते हैं फास्ट लर्नर, एक बार फॉर्मूला बताया एक बार में सीख गए, एक होते हैं कि सर दो तीन क्वेश्चन कराओगे तब सीखेंगे। तो भाई मुझे उससे दिक्कत नहीं, मैं ये शायद इस टाइप का सेकंड या थर्ड क्वेश्चन करा रहा हूं आपको। आप बस ये चाह रहा हूं कि अगर आपको अभी भी प्रॉब्लम हो रही है तो आप घर पे जाके इस टाइप के क्वेश्चंस को दोबारा सोचो और ऐसे सोचो। ये यूनिटरी मेथड का साथ छोड़ो भाई, नहीं तो दिक्कत हो जाएगी। स्टोइकियोमेट्री में ऐसे तो खूब सारा आएगा, लेकिन हाँ अभी जरूरत नहीं मुझे, अभी जरूरत नहीं। सीधा सीधा सोचने की कोशिश करोगे भाई, सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा या नहीं आएगा पक्का। चलो किसने बोला सर इस तरह की चीजें कर ली, अब देखना मुझे, मुझे किसने बोला सर और खजाने में क्या है। सर अब अपने पास मोलारिटी का क्वेश्चन मैंने डाल रखा है। कल हमने क्या पढ़ा था सर, कल हमने मोलारिटी का फॉर्मूला पढ़ लिया था, मोलारिटी का फॉर्मूला पढ़ा था। मोलारिटी के फॉर्मूले में क्या बोला गया कि सर मोलारिटी इज नथिंग। आज वाला क्वेश्चन अब देखो, इस तरह के क्वेश्चंस में आपको क्या करना है सर, आपको कल ही बताया गया है। मोलारिटी का फॉर्मूला क्या था, number of moles of solute divided by, divided by volume of solution, volume of solution किसमें लेते थे, लीटर्स में।
यही था। तो सर यहाँ से मोलैरिटी दी गई है 0.1, सर वॉल्यूम कितने दिया गया है 250 ml दिया गया है, तो 250 ml को मैं किसमें डिवाइड कर दूँ, 1000 से। सर ये बार बार, या फिर मैं किसी को लगता हूँ सर क्यों ही ऐसा कर रहे हो, तो वो भी बंदा सही सोच रहा है कि sir number of moles of solute निकाल सकता हूँ, कैसे, तो सर मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम किसमें ले लूँ, लीटर्स में ले लूँ। मोलैरिटी कितनी दी गई है 0.1, वॉल्यूम लीटर्स में लेना है 250 डिवाइड बाई 1000 ले लूँ। सर ये कितना हो गया, इतना हो गया, इतने मोल्स हो गए। सर ये मोल्स पूछ ही नहीं रहा, क्या पूछ रहा है, मास ऑफ NaOH पूछ रहा है। तो मास ऑफ NaOH कैसा होगा, मास ऑफ NaOH कैसा होगा, तो सर एक मोल का मास कितना होता है, अगर मोलर मास से मल्टीप्लाई कर दो तो सर कितना आ जाएगा अपने पास, 1 ग्राम आ जाएगा इसका आंसर, इसका आंसर 1 ग्राम आ जाएगा क्या, बस। तो क्वेश्चन देख लो भाई साहब, आपसे जो पूछा जाए मोलारिटी का क्वेश्चन पूछा गया, लेकिन वो सामने वाला मोलारिटी का क्वेश्चन डायरेक्ट ना पूछ के वो क्या बोल रहा है कि मोलारिटी मैं दे देता हूँ, तुम निकाल दो भाई साहब, तुम निकाल दो, कैसे निकालोगे, तुम निकालते रहो, मोलारिटी निकालते रहो पक्का। तो ये सारे कॉन्सेप्ट्स को देख लो। मुझे बार बार ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट्स के क्वेश्चन इसलिए करने हैं क्योंकि बेटा इस बार का क्वेश्चन आज ही करेगा, NEET 2022 का क्वेश्चन आज ही करके बैठोगे तुम लोग, और तुम्हें हँसी आएगी अगर किसने गलती करी होगी तो भाई यार इतना ईजी था, भाई NEET इतना ही ईजी होता है, अगर आप सही से रिवाइज करके पहुंचोगे इतना ही ईजी होगा NEET, बस वो आपके ऊपर है, आप रिवीजन जितना फास्ट करोगे उतना आसान रहेगा। देख बेटा क्वेश्चंस पक्का ये क्वेश्चन हो जाएँगे। चलो किसने बोला सर एक काम करते हैं, एक काम और करते हैं, अब मैं यहाँ पे एक चीज और देखता हूँ, ये क्वेश्चन देखता हूँ, ये क्वेश्चन देता हूँ। बेटा वर्ड्स का इस क्वेश्चन में मैं लिख के देता हूँ कुछ भी नहीं है, लेकिन तुम पढ़ के देखो और मुझे ना आप टाइम लो आराम से पढ़ो इसको और बोलना कि सर कितना गेम खेल रहे हो आप हमारे साथ ना, किस तरह के किस तरह के मजे ले रहे हो आप, मुझे सच्चाई बताना। इस क्वेश्चन को आप पढ़ के देखो और एग्जाम हॉल में सोचना कि ये क्वेश्चन डायरेक्ट एग्जाम हॉल में मिलता आपको तो आपको आँखों से आँसू आ जाएँगे, आप सोच ही नहीं पाओगे, आप लैंग्वेज में फंस जाओ, सोचोगे अरे यार क्या ही कर रहा है। जो लोग कर चुके बहुत ही अच्छी, आप बहुत ही अच्छा आपका मतलब होता है ना कि आपका एनालाइजिंग पावर बहुत अच्छा है, आपकी एनालाइजिंग पावर बहुत ही अच्छी है। आप इस क्वेश्चन को पढ़ के देखो, वीडियो पॉज करके पढ़ के देख यार all of the water in 0.20 M solution of NaCl was evaporated and 0.150 moles of NaCl was obtained, what was the original volume. क्या कहना चाह रहा है सर, कैसे करूँगा मैं इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम हॉल में? देख मजाक कर रहा है तेरे साथ, मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, एग्जाम में मजाक चल रहा है। वो क्या बोल रहा है एक बात बताओ, तुमने बचपन में पढ़ा हुआ है कि सर चीनी पानी को अगर सेपरेट आउट करना है, अगर मुझे शुगर वाटर को सेपरेट आउट करना है, तो एक बात बताना भाई साहब, चीनी पानी को सेपरेट आउट कैसे करते थे? अगर चीनी पानी का एक सॉल्यूशन है उसको क्या करोगे, इवेपोरेट कराना शुरू कर दो, पानी इवेपोरेट हो जाएगा, शुगर का क्रिस्टल नीचे बन जाएगा बचका।
कहना तो यही चाह रहा है ना वो भी, वो बोल रहा है कि सर एक सॉल्यूशन था NaCl का, उसमें से पानी इवेपोरेट कर गया। तो भाई इवेपोरेट कर गया तो मेरा क्या जा रहा है, कुछ नहीं जा रहा। मैं तो यही सोचूँगा ना कि भाई शुरुआत की मोलैरिटी दी है तुमने, शुरुआत की मोलैरिटी दी है, अच्छा शुरुआत के नंबर ऑफ मोल्स भी दिए हुए हैं। एक बात बताओ भाई साहब, जो लोग भी देख रहे हैं एक मिनट देखना एक बार, sir number of moles of आपने NaCl दिया हुआ है, सर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन मैं नहीं ले सकता क्या, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर्स नहीं ले सकता? अरे सर कुछ नहीं, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन क्या हो जाएगा, number of moles of NaCl divided by, divided by molarity. Sir आप ऐसे क्यों कॉन्फिडेंट लिख रहे हो, हो सकता है वॉल्यूम चेंज है। ए भाई ये NaCl है, NaCl solid होता है, सॉलिड को डिसॉल्व करेगा, इवेपोरेट NaCl थोड़ा ही ना होगा, पानी थोड़ा ही ना, सॉरी नमक थोड़ी ना इवेपोरेट करता है, पानी अपना इवेपोरेट करेगा, नमक तो वहीं रहेगा जो शुरुआत में था, पक्का। तो सर नमक तो वहीं रहने वाला है, तो सर ये क्या हो जाएगा, आपको क्या मिल गया, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन मिल गया। देखना भाई साहब ये कितना हो गया 0.15, ये कितना हो गया 0.20। सर ये आंसर कितना आ गया 15/20, या हम बोल सकते हैं 3/4 लीटर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। शुरुआत में जो वॉल्यूम था सर नंबर ऑफ मोल्स वही है, मोलैरिटी वही है, वॉल्यूम आ गया। और वॉल्यूम जैसे ही आया, अब आंसर लीटर में नहीं दिया है, एमएल में दिया है, तो सर एक लीटर में कितने एमएल होते हैं ये मुझे बताने की जरूरत नहीं, आप सबको पता है सर ये कितना हो जाएगा 750, 750 एमएल हो जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा, 750 एमएल आंसर आ जाएगा। देख लो हर एक अपने पास ना क्वेश्चंस का देखो बेटा, क्वेश्चन कैसे कैसे बन सकता है, किस तरह की चीजें हो सकती हैं। सोचो कहानी कैसे बनाई थी ना, मतलब ऐसे पढ़ रहा हूँ, अरे भाई साहब sir all of the water, अबे लग रहा है क्या ही है, कुछ क्वेश्चन के नाम पे कुछ नहीं है, मजा ले रहा है वो सामने वाला। हमें यही नहीं देना सामने वाले को ना, हमें यार इधर आओ इधर आओ, हम ना, हम ना यकीनियंस हैं, ठीक है, इधर आओ, ठीक है ना, हम यकीनियंस हैं, हम ही दुनिया को बचाएँगे आगे जाके, तो हमें पता है यार तुम कुछ नहीं मजाक कर रहे हो हमारे साथ, हमें पता है number of moles water NaCl का सेम रहेगा, सॉल्यूट का मोल्स थोड़ा ना चेंज होगा, पानी इवेपोरेट, पानी उड़ गया तो उड़ने दो, हमें कुछ नहीं, हमें तो पता है ना मोलैरिटी दी है, वॉल्यूम निकाल लेंगे पक्का। देख ले भाई क्वेश्चंस देख, क्वेश्चंस देख और सीख कैसे कैसे कर सकता हूं पक्का। तो भैया खजाने के सारे क्वेश्चंस जो, तो बेटा आप शुरू देख अपने पास खजाने का अपना सारा क्वेश्चन हो गया। अब, अब हमें क्या करना है, तो सर कल हम लोग कहाँ पे थे, क्वेश्चन से रिवीजन तो हो गया, लेकिन हाँ कल के क्वेश्चंस के बाद कि सर आज अपने पास क्या करने वाले, तो आज भी हम कंसंट्रेशन टर्म्स में वो सारी चीजें जानेंगे बेटा जो तुझसे छुपाई गई हैं या तुझे बहुत डराया गया है, और वो सारी चीजें आज क्लियर करेंगे। आज वो सारी चीजें और सारे क्वेश्चंस मक्खन टाइप कर रहे होंगे, सारे क्वेश्चंस मक्खन टाइप कर रहे होंगे। तो देख बेटा अगर मैं सिंपल सी बात करूं तो कल हमने फॉर्मूला पढ़ा था, ये लिखने की जरूरत नहीं, जो नया मिलेगा वही लिखना है, ठीक है। Number of moles of solute divide by volume of solution, किसमें लेंगे तो लीटर्स में। अच्छा सर यहां से एक चीज निकाली थी, अगर देखोगे ध्यान से तो इसका मतलब क्या था, mass of solute Divide by volume of molar, molar mass of solute into, sir अगर मैं वॉल्यूम एमएल में ले लूँगा तो सर वॉल्यूम एमएल में लूँगा तो ये हो जाएगा फॉर्मूला। ये कल हमने लिखा हुआ था, पक्का याद आ रहा है। फिर किसने बोला सर इसमें भी तो लिख सकता हूँ, भाई साहब एकदम लिख सकते हैं। अगर वॉल्यूम एमएल में दे देगा, वॉल्यूम अगर एमएल में देगा तो उसको सर डिवाइड बाई थाउजेंड करोगे और वो थाउजेंड कहाँ चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा। सर यहाँ से ये दोनों से एक दो फॉर्मूले मैं निकालना चाहता हूँ, थोड़ा ध्यान से देखना। कल सर ऐसे तो मैंने एक दो बता दिया था। अगर मैं आपसे बोलता हूं कि number of, number of moles of solute बताओ, number of moles of solute बताओ, तो बेटा आप क्या कर रहे थे, आप ना क्या कर रहे थे कि सर मोलारिटी इनटू वॉल्यूम किस में ले लोगे, लीटर्स में। मोलारिटी इनटू वॉल्यूम किस में ले लोगे, लीटर्स में। Sir number of moles of solute molarity into volume litres में। और सर अगर गलती से किसने बोला कि sir molarity into volume ML में ले ले, तो थोड़ा देखना ध्यान से, मोलारिटी इनटू, अगर मोलारिटी को किससे मल्टीप्लाई कर दूं वॉल्यूम इन एमएल से, तो क्या मिलने वाला है, number of moles of solute नहीं मिलेगा। Number of moles of solute कितने टाइम्स ज्यादा मिल जाएगा, थाउजेंड टाइम्स ज्यादा मिल जाएगा। तो अपने को उसको हम क्या बोलते, टेन की पावर थ्री को अगर इधर लेके आऊं तो नंबर ऑफ मोल्स, मोल्स नहीं बोलते उसको, हम लोग क्या बोल देते हैं, नंबर ऑफ मिली मोल्स बोल देते हैं। और उसको अगर मल्टीप्लाई करते हो मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम को डायरेक्टली अगर एमएल में मल्टीप्लाई कर देते हो तो आपको क्या मिल जाएगा, आपको क्या मिल जाएगा, मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम एमएल में मल्टीप्लाई कर दोगे तो क्या मिल जाएगा, मिली मोल्स मिल जाएंगे। ये डिफरेंस याद रखना बेटा। रीजन कि सर यहां पे सबसे ज्यादा गलतियां होती है। अगर वॉल्यूम एमएल में ले लिया तो सर मोल्स नहीं मिलते, क्या मिल जाते हैं, मिली मोल्स। क्यों? क्योंकि सर एक मोल लोगे तो हजार मिली मोल्स हो जाएंगे। रीजन कि सर वॉल्यूम किसका है, आपका एमएल का है। एक लीटर लोगे तो हजार एमएल होते हैं, वैसे ही एक अगर एक मोल लोगे तो हजार मिली मोल्स हो जाएंगे। इसीलिए मैंने क्या किया, ये लिख दिया बेटा। ये फॉर्मूला जहां तक अपने को देखोगे तो आपके नोटबुक में ये दोनों फॉर्मूला ना दिमाग में सेट कर लो। अगर वॉल्यूम लीटर से मल्टीप्लाई करोगे तो सर आपका आंसर आएगा मोल्स में, मोल्स ऑफ सॉल्यूट आएगा। और अगर आपने वॉल्यूम एमएल में ले लिया तो सर यहां पे आपका आंसर डिवाइड बाई थाउजेंड आएगा, और divide by thousand is nothing, number of moles नहीं बोलेंगे उसको, हम लोग क्या बोलेंगे, नंबर ऑफ मिली मोल्स बोल देंगे। पक्का हो जाएगा सर। तो ये चीज ध्यान रखिए। अब बोलो सर क्या क्या क्वेश्चन आएगा। मोलारिटी का कल हमने एक फॉर्मूला बोला था सर, इसको मैं लिखना चाहूं तो molarity W two by M two into thousand upon sir volume भी लिखता था मैं। ये सब चीजें क्लियर हैं सर, ये सारी चीजें हमने कर रखी हैं पक्का। तो मोलारिटी ये सारा कॉन्सेप्ट याद आ रहा है पक्का। चलो भाई, अब किसने बोला कि सर एक काम कीजिए, अब एक क्वेश्चन दीजिए इसके ऊपर। चल बेटा इसके ऊपर एक क्वेश्चन देता हूं, थोड़ा ध्यान से देखना। अगर वॉल्यूम एमएल में मल्टीप्लाई करेगा तो तुझे क्या मिलने वाला है, मिलीमोल्स। अब क्वेश्चन देखना और ध्यान से, ये क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन तुम करके दिखाओगे अटेम्प्ट करके, बहुत सही अपने पास। ये क्वेश्चन करके दिखाओ, ये करके दिखाओ भाई साहब, ये करके दिखाओ। हाँ गाना चल रहा है अपने दिमाग में यार, ये करके दिखाओ क्या होगा अपने पास, कैसे निकालूंगा सर, वॉल्यूम पूछ रहा है, वॉल्यूम चाहिए, किसमें चाहिए सर, ऑप्शन देख के पता चल रहा है एमएल में चाहिए। क्या दिया हुआ है, मिली मोल्स दिया है, भाई साहब निकाल आंसर, कमेंट मार, कोई दिक्कत नहीं।
जिंदगी में एकदम वीडियो पॉज कर, खुद कर, पहले देख यार मैं कर सकता हूं कि नहीं, क्योंकि तुझे करना है एग्जाम हॉल में, तुझे डिलीवर करना है। जो लोगों को लगता है नहीं सर आप पहले एक बार करके देखो, बेटा आपको ही बोल रहा हूं, दिक्कत बुराई नहीं है कि आप मुझे देख रहे हो, बट ये दिक्कत है कि सर आप अगर एक बार मेरे साथ अगर इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करते हो ना, तो घर पे जाके दोबारा इस क्वेश्चन को खुद से अटेम्प्ट करो, क्योंकि आपको सीखना है, किसी को देख के आप नहीं सीख सकते हो, आपको खुद भी लिखना पड़ेगा, तब जाके आप एग्जाम हॉल में डिलीवर कर पाओगे। बार बार मैं सबको बोल रहा हूं खुद से लिख के चेक करो। क्या बोला जा रहा है सर, मिली मोल्स दिया हुआ है, मोलारिटी दी गई है, वॉल्यूम पूछा जा रहा है। तो सर मिली मोल्स अगर मैं बात करूं, नंबर ऑफ मिली मोल्स का फॉर्मूला क्या था, नंबर ऑफ मिली मोल्स का फॉर्मूला क्या था, मिली मोल्स ऑफ सॉल्यूट क्या होगा, तो सर कुछ नहीं, मोलारिटी इंटू वॉल्यूम क्या ले लूं मैं, एमएल में ले लूं। अच्छा सर मिली मोल्स का फॉर्मूला, मिली मोल्स कितने हैं 100, मोलारिटी कितनी है 0.8, वॉल्यूम कितना हो जाएगा एमएल में, तो सर वॉल्यूम निकाल दो। अरे सर वॉल्यूम कितना हो जाएगा 100 अपॉन 0.8, सर ये चला गया, कितना हो जाएगा कैलकुलेट करेगा 125 एमएल। देख बेटा इंस्टेंट आपको क्वेश्चंस, इंस्टेंटली आपको सोचने का तरीका सीखना है। मिली मोल्स क्या होते हैं, मोलारिटी इंटू वॉल्यूम मिलीलीटर्स में, अगर लीटर्स में होगा तो सीधा सीधा नंबर ऑफ मोल्स आएगा, पक्का हो जाएगा सर, श्योर हो। चलो अब मुझे ये चीज पता चल गई सर मोलारिटी है। अच्छा मोलारिटी क्या रिप्रेजेंट करता था, याद कर भाई, याद कर और क्वेश्चन देख अपने पास। अगर मुझसे किसी ने बोल दिया कि सर मोलारिटी किसको रिप्रेजेंट करता था, तो याद करना, मैं कल बोल भी रहा था, अगर मैं कहीं ऐसा लिख रहा हूं three M N A C L aqueous solution, अगर मैं कहीं ऐसा लिखूंगा इसका मतलब क्या होता था कि सर इसका मीनिंग क्या था। कॉन्सेंट्रेशन टर्म से बेटा लाइंस को रीड करना आना चाहिए। अगर जिसने लाइंस कंफर्टेबली रीड कर लिया ना, मैं लिख के देता हूं बेटा, तेरा कॉन्सेप्ट लाइफ टाइम के लिए वैलिड होगा और लाइफ टाइम तू आसानी से ये सारे कॉन्सेप्ट कर पाएगा। सर देख थ्री इसके मतलब क्या होता है सर, थ्री मोल्स किसका लूंगा, NaCl का। Three moles of NaCl is, three moles of NaCl is present in, three moles of NaCl is present in one litre, या फिर मैं बोल सकता हूं थाउजेंड एमएल ऑफ सॉल्यूशन। ये लिख सकते हैं क्या? अरे सर एकदम लिख सकते हैं, क्यों नहीं लिख सकते सर? इसका मीनिंग तो ये होगा, ये जनरल एक मीनिंग हो गई, लेकिन अगर सामने वाले ने ऐसा क्वेश्चन देना शुरू कर दिया तो कि सर अगर मैं बोलता हूं, अगर मैं ये नॉर्मल आपको ऐसा दिया है तब तो आपने एक लीटर में इमेजिन कर लिया, अगर एक लीटर के बदले पांच सौ एमएल बोलता तो, 500 एमएल बोलता तो आपके पास कितना आता, 500 एमएल बोलता तो आपके पास कितने नंबर ऑफ मोल्स आते, कितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आते, कितने नंबर ऑफ एटम्स आते, कैसे निकालोगे? अगर मान लो इसी क्वेश्चन को मैं ऐसे लिख देता, भाई साहब देखना अपने पास, सर अगर मैं ऐसा लिख दूंगा 500 ml of 500 ml of three M N A C L aqueous solution, अगर मैं ये लिख देता हूं एक्वस सॉल्यूशन, अगर मैं ये लिख देता हूं और भाई तुमसे ये क्वेश्चन पूछ देता हूं मेरे सेरो, प्लीज देखना, मैं अगर तुमसे ये पूछ देता हूं मोल्स ऑफ NaCl बताओ, मैं ये पूछ देता हूं कि सर ग्राम ऑफ NaCl बताओ कितना ग्राम होगा NaCl का मास, और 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 सर मोल्स बताओ, ग्राम्स बताओ। अगर अगर मैं पूछना चाहूं तो मॉलिक्यूल्स भी पूछ सकता हूं। सर सर ये कहानी फिर से वही नहीं आ गई जहां से हम चल रहे थे? यस बेटा, ये कहानी वहीं पे है, आपको बस फील करना है। आप एक बार बताओ सर, इसका मीनिंग अगर नहीं दिया था तो इसका मीनिंग क्या था आपके पास कि सर थ्री मोल्स प्रेजेंट होंगे NaCl कितने में, एक लीटर में। यूनिटरी मेथड से करके देख ले, एक लीटर में तीन मोल है तो 500 ml में कितने होंगे, वॉल्यूम आधा करेगा तो मोल्स भी क्या हो जाएंगे, हाफ हो जाएंगे। नहीं करना सर, मैं नहीं सर, मैं तो एकदम आराम से करूंगा, मैं आसानी से करूंगा। तो सर एक काम करो, आप लिख सकते हो ना, हजार एम एल सॉल्यूशन है, हजार एम एल सॉल्यूशन में कितने मोल्स हैं, थ्री मोल्स ऑफ NaCl है। ये तो लिख लोगे ना भाई साहब। अगर आपको शॉर्टकट नहीं लगाना तो मैं आपको ऐसे बोलूंगा बार बार कि शॉर्टकट लगाइए, लेकिन अगर आपको नहीं लगाना, बोलो नहीं नहीं सर मैं तो सर लंबे मेथड से करूंगा, कर भाई। हजार एम एल में कितने मोल्स हैं, थ्री, हजार एम एल में कितने मोल्स हैं, थ्री। सर एक, एक एम एल में कितने हो जाएंगे, थ्री बाई थाउजेंड। और बेटा तू इतना टाइम वेस्ट करेगा ना तब भी तेरा आंसर सेम आएगा। ये देख ले, डिवाइड बाई टू, ये कितना होगा, 1.5 मोल हो जाएगा। और 1.5 mole of NaCl is the correct answer. किसने बोला सर NaCl के मोल्स बताओ? बेटा मुझे कैलकुलेशन करने की जरूरत थी क्या? ऐसे भी कर सकता था ना, मैं सीधा सीधा भी तो बोल सकता था कि सर एक लीटर में तीन मोल है तो 500 ml में कितने हो जाएंगे। एक बात बता, दूध वाले के पास जाता है दुकान में, पूछता है दूध कितने रुपए है, तो अगर साठ रुपए बोल रहा है, अगर दूध की दूध साठ रुपए लीटर है तो अगर 500 मिलीलीटर लेना है, 500 ml लेना है, तो क्या तुम कैलकुलेशन करते हो? एक मिनट भैया रुकिए, दुकानदार भैया रुकिए एक मिनट, अच्छा हजार एम एल का इतना होगा साठ रुपए, तो एक एम एल का फिर साठ, भाई नहीं करते ना। mol concept में केमिस्ट्री की जो कैलकुलेशंस आती है ना, वो सारी सारी किराना दुकान की कैलकुलेशन है। अगर आपको वो कैलकुलेशन करने में टाइम लगता है तो भैया ये प्रॉब्लम आपको डेली लाइफ में भी आएगी। सोचना डॉक्टर बन जाए तो, और डॉक्टर बन के पेशेंट तेरे साथ गेम खेल के चला जाए कि भाई साहब एक पेशेंट का आप आठ सौ रुपया लेते हैं तो दस पेशेंट का कितना हो जाएगा। आप सोच रहे हैं अच्छा आठ सौ बाई टेन करना है कि मल्टीप्लाई करना है, मल्टीप्लाई और डिवाइड में लगे पड़े हो। यार सीधी सी बात है ना यार, ये सब चीजें डेली लाइफ की कैलकुलेशन, सिंपल सा, हजार एम एल में कितने मोल्स हैं, थ्री मोल्स, तो सर पांच सौ एम एल में कितने होंगे, जस्ट हाफ हो गया। अब उसमें तुम सोचोगे तो फिर टाइम बहुत लग जाएगा, एग्जाम हॉल में टाइम का ही गेम है सारा का सारा। अब किसने बोला सर मोल्स निकाल दा, पूछ रहा है क्वेश्चन ग्राम बताओ। अरे सर सीधी सी बात है, एक मोल का मास NaCl का कितना होता है, कैलकुलेट करोगे 58.5 होता है, तो 1.5 मोल्स का कितना हो जाएगा, 1.5 इंटू 58.5। किसने बोला मॉलिक्यूल्स बताओ, एक मोल में कितना होता है, Na होते हैं मॉलिक्यूल्स, इतने मोल्स में कितने हो जाएंगे, 1.5 इंटू Na। करते रहे भाई, क्वेश्चंस करने का जज्बा लेके आओ अपने अंदर कि सर मुझे फाइट करना है, मुझे चीजें करनी है, कहीं भी कुछ दिया है तो डरना नहीं है कि अरे सर बेहोश पड़े, नहीं नहीं भाई वैसे नहीं चलेगा, आप ही को करना है, करोगे आप ही पक्का। अगला क्वेश्चन दूं कर लोगे? ऐसा क्वेश्चन दूंगा लिख के कर लोगे क्या? श्योर हो? चलो भाई ये चलो अपने पास देखते हैं अगला क्वेश्चन देखते हैं कितने लोग करने को तैयार हैं। मैं देखना चाहता हूं और मैं सुनना चाहता हूं कि सर कमेंट बॉक्स में ये तीन के तीन ऑप्शन सर करेक्ट आए हैं मेरे, ये तीन के तीन ऑप्शन मेरे करेक्ट आए हैं। मैं चाहता हूं बेटा आप भर दो, आप ये चीजें सोचो ही मत कि सर कमेंट बॉक्स में क्या हालत हो रही, तू भर ना बेटा, तेरे लिए ही तो है वो। मैं सबको देख रहा हूं, टेंशन मत लो, मैं सबको देख रहा हूं। चलो भाई शुरू हो जाओ, ये तीन क्वेश्चन दे रहा हूं, जो जो लोग कर सकते हैं ये फास्ट करके देखें और मुझे बताएं कि सर कमेंट बॉक्स में कि ये तीनों के आंसर मेरे सही आए हैं या गलत आए हैं। मुझे ये कमेंट बॉक्स में चाहिए। मुझे आपसे, आप वीडियो पॉज करके बेटा ये कमेंट बॉक्स में इसका आंसर निकालो और मुझे बताना मेरे साथ मैच करके कि सर इसका आंसर सही आया है या गलत आया है, इसका आंसर सही आया है या गलत आया। एक बार करके देखो इस क्वेश्चन को, इन क्वेश्चंस को करके देख बेटा, आपको पता चलना शुरू होगा सर क्या करूंगा मैं, कैसे करूंगा मैं, सर कैसे करूंगा मैं। जो लोग यूनिटरी मेथड से करना चाहते हो भाई चलो मैं सबसे लंबे मेथड से कर लेता हूं, क्योंकि बहुत सारे लोग होंगे जो सोच रहे हैं नहीं सर हम ऐसे नहीं करेंगे। Thousand M L of solution has zero point two moles of N A O H. Sir ये लिख सकता हूँ 0.2 मोल्स ऑफ NaOH। तो सर एक एम एल में, एक एम एल में कितना होगा, 0.2 अपॉन थाउजेंड होगा। तो सर 100 एम एल में कितना होगा, 100 एम एल में कितना होगा, तो 100 एम एल में 0.2 अपॉन थाउजेंड इंटू क्या करूँगा, 100 करूँगा। सर इसका आंसर निकालूंगा 0.02 मोल्स आ जाएंगे, किसके, NaOH के। तो सर पहला क्वेश्चन तो मेरा हो गया 0.02 मोल। जो लोग फास्ट कैलकुलेशन कर सकते थे उनको ये करने की जरूरत नहीं थी, वो सीधा सीधा वॉल्यूम को आपने 10 टाइम्स किया है, वॉल्यूम को आपने 10 टाइम्स कम किया है तो मोल्स भी आपका 10 टाइम्स क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, क्योंकि वॉल्यूम कम करोगे मोल्स भी कम हो गया। तो बस सीधा सीधा एक मोल का मास कितना होता है 40, उससे हो गया, और यहां पे 0.2 इंटू एन ए मॉलिक्यूल्स हो गए। देख लो अगर क्वेश्चंस ऐसे कर सकते हो भैया, तीन के तीन जितने भी सही हो रहे हैं बेटा, दो सही, एक सही, जीरो सही, तू सारा का सारा कमेंट बॉक्स में डाल, मैं सब देख लूंगा किसकी कितनी हालत है, कैसा चल रहा है। सोच मत, कंजूसी नहीं करना है। वो बोलते हैं ना कि यार वो, वो, कभी कभी दुर्गा पूजा इन सब दरबार में बोलते हैं ना बेटा कंजूसी नहीं करना, ताली बजाने में कंजूसी नहीं करनी, वैसे ही कमेंट बॉक्स में डालने में कंजूसी नहीं करनी। सीधा सीधा क्लास चल रही है कोई बात नहीं, रिकॉर्डेड है कोई बात नहीं, सर मैं अपना काम करूंगा, एज अ टीचर मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूं मैं सारे कमेंट देखूंगा, ठीक है ना। तू अपना काम कर, मुझे पता चलता रहता है, मैं हर एक क्लास में आके बोलता हूं कि इस कमेंट में ये था, अच्छी चीजें होती हैं डिस्कस भी करता हूं। कुछ लोगों को डीपीपी का प्रॉब्लम है, वो मैं बोल रहा हूँ लास्ट क्लास में सारे डीपीपीज के अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं डिस्कस कर दूँगा, मॉड्यूल के अच्छे क्वेश्चन मैं डिस्कस कर दूँगा। लास्ट क्लास अपने पास जब आएगी मैं सारे के सारी आपकी प्रॉब्लम को खत्म कर दूँगा। उसके बाद भी अगर प्रॉब्लम कंटिन्यू रही तो उसके बाद भी हम कभी भी mol concept का रिवीजन या mol concept की लाइव क्लास कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं, पक्का। चलो ये देख लो अपने पास हो जाएगा सर, श्योर हो पक्का। चलो सर, अब यहाँ पे कुछ लोगों के दिमाग में आता है कि सर मोलैरिटी तो हो गई, मोलैरिटी निकालना सीख लिया, चीजें समझ गए, लेकिन मोलैरिटी में और क्या-क्या ऐड हो सकता है आपकी जिंदगी में, और क्या-क्या ऐड हो सकता है। तो मोलैरिटी के अंदर एक और कॉन्सेप्ट आता है, ये कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स मोलैरिटी ना बेटा आपको इक्विलिब्रियम में ही मिलेगा, आयनिक इक्विलिब्रियम, केमिकल इक्विलिब्रियम, हर एक जगह मिलेगा। तो ट्राई करना ये हर एक जगह आपको यूज कर पाओ, हर एक जगह आप इसके बारे में सोच पाओ, इसलिए मैं आपको ये सब चीजें करा रहा हूं अभी के अभी। ट्राई करना। अब देखना अगला कॉन्सेप्ट, और उसको हम लोग बोलते हैं कि सर मोलैरिटी में आपका डाइल्यूशन कर देना, या फिर अगर मैं बोलूं डाइल्यूशन या फिर मैं बोलता हूं कॉन्सेंट्रेशन। सर डाइल्यूशन करना या फिर सॉल्यूशन को कॉन्सेंट्रेट करना, ये हमारे घर में होता है, तुम्हें पता है। जैसे घर में देखा होगा ना, मम्मी लोग मान लो चाय बना रहे, अगर चार लोग हैं, चार गेस्ट आए हुए हैं, चार लोगों का चाय बन रहा है, सडनली एक आदमी और एक्स्ट्रा आ जाए तो मम्मी लोग क्या करते हैं, अब भाई दूध नहीं है तो क्या करते हैं, चाय तो सबको पिलानी है, तो यार प्योर क्वालिटी कौन देख रहा है, गेस्ट हैं ठीक है आए हैं तो क्या करते हैं, पानी डाल देते, पानी डाल दिया। या तुम अगर हॉस्टल में रह रहे हो या तुम कभी दोस्तों के लिए चाय बना रहे हो, तुम्हें ही पता है तुम कितने दोस्त की इज्जत देते हो, तुम क्या करते हो, अबे पानी डाल यार, कौन ही इतना दूध लेने के लिए कौन जाएगा बाहर, ठीक है। हम लोग सब लोग कोटा भी यही कर रहे हैं, ठीक है डालना यार, कौन पूछ रहा है, ठीक है, एक आदमी बढ़ गया, एक आदमी बढ़ा देते, अब पता चला दो आदमी बढ़ा, दो आदमी को और बढ़ा दिया। जैसे आप मेस में अगर बाहर होटल में मेस में खाना खा रहे हो तो उसमें क्या कर रहे होते हैं, दस बच्चे होंगे तो मेस वाला उतनी ही दाल बनाता है, एक किलो दाल का वो बनाएगा दाल, और बीस बच्चे होंगे तो भी एक किलो, बस वो क्या डाल रहा होता है, पानी ऐड कर रहा होता है। तो डाइल्यूशन का मतलब क्या होता है कि सर सॉल्वेंट को ऐड करना, डाइल्यूशन का मतलब सॉल्वेंट का एडिशन, कॉन्सेंट्रेशन का मतलब सर अपने पास सॉल्वेंट का कम करना। अगर मान लो मैंने चाय बना दी, पता चल गया यार दोस्त चला गया, पानी फालतू का ऐड कर दिया, तो मैं क्या करूँगा, उसे हीट करता रहूँगा, हीट करता रहूँगा, तो क्या होगा, वाटर उड़ जाएगा। तो डाइल्यूशन या कॉन्सेंट्रेशन, जब भी ये टॉपिक आए आप एक चीज जान जाओ कि सर इसमें क्या होता है, सॉल्वेंट चेंज करता है, सॉल्वेंट का अमाउंट चेंज होगा। मैं ऐसे लिख देता हूँ, अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट चेंज करता है। सर सब्जेक्टिव क्वेश्चन आएगा तो आपको यह ध्यान रखना है कि अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट चेंजेस, अगर अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट चेंज करेगा, सॉल्यूट के number of moles of solute क्या रहने वाला है, number of moles of solute क्या रहने वाला है, कांस्टेंट रहने वाला है। Number of moles of solute क्या रहने वाला है, कांस्टेंट रहने वाला है। मोल्स ऑफ सॉल्यूट क्या रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, पक्का हो जाएगा। तो देख लो number of moles of solute constant है, सॉल्वेंट चेंज हो रहा है। मतलब अब सर कोई बोलेगा कि सर डाइल्यूशन का मतलब, सर देखना एक बार ध्यान से देखना, मान लो मैंने एक चाय बनाई जिसकी मोलैरिटी M1 थी, V1 थी, इसको उठा के मैं कहां डाल दूँ, एक बड़े से कंटेनर में या बड़े से वॉल्यूम में डाल देता हूँ, M2 और इधर V2। मैं ये भी लिख देता हूँ कि सर V2 जो होगा वो ग्रेटर देन V1 होगा। चलो अब भाई किसी को दिक्कत ना हो, एक बात बताना, ये प्रोसेस क्या कहलाएगा? अगर वॉल्यूम बढ़ा रहे हो तो इस प्रोसेस को क्या बोलोगे आप लोग? इस प्रोसेस को क्या बोलोगे? डाइल्यूशन बोलोगे। और अपोजिट आओगे तो इसी प्रोसेस को क्या बोलोगे? कॉन्सेंट्रेशन बोल दोगे। सर इन दोनों में हो क्या रहा है? सिर्फ और सिर्फ क्या चेंज हो रहा है? सॉल्वेंट चेंज हो रहा है। सिर्फ और सिर्फ क्या चेंज हो रहा है? सॉल्वेंट चेंज हो रहा है। इधर से इधर जा रहे हैं तो क्या बोल रहे हैं? वॉल्यूम बढ़ गया तो सर डाइल्यूट कर दिया। अब सर लोग बढ़ गए तो हम डाइल्यूट करते हैं, लोग कम हो गए तो कॉन्सेंट्रेट करते हैं। देख लो पिक्चर वाइज क्लियर है पक्का, डाइल्यूशन और कॉन्सेंट्रेशन। फिर किसने बोला कि सर एक बात बताओ, इसमें रिलेशन क्या एस्टेब्लिश करूं? एक बात बता, डाइल्यूशन करेगा चाहे कॉन्सेंट्रेशन करेगा, इसके number of moles of solute कितने होने वाले हैं? Number of moles of solute M one V one होगा। इसके number of moles of solute कितने होने वाले हैं सर? इसके number of moles of solute किसके होने वाले? एम टू we to होने वाला है क्या? पक्का। और तुमने क्या बोला कि sir number of moles of solute constant रहता है, इसका मतलब जितना शुरुआत में था उतना ही क्या होगा बाद में होगा। इसका मतलब क्या होगा? M one V one is equals to M two V two. और जिंदगी में याद रख, जिंदगी में याद रख, ड्यूरिंग डाइल्यूशन और concentration number of moles of solute change नहीं करना है, जब तक एग्जाम में कुछ और चीजें नहीं कर रहा। लेकिन याद रखो कि वॉल्यूम चेंज करने से मोलैरिटी चेंज होगी, वॉल्यूम चेंज करने से मोलैरिटी चेंज होती है, ये ध्यान रखना। सर वॉल्यूम चेंज करेंगे मोलैरिटी ज्यादा होगी या कम होगी वो डिपेंड करता है। अगर डाइल्यूट करोगे तो कम हो जाएगी, अगर कॉन्सेंट्रेट करोगे ज्यादा हो जाएगी, पक्का। सर क्या हो गया? तो न्यूमेरिकल कोई भी टाइप का न्यूमेरिकल आए, सीधा सीधा डाइल्यूशन और नंबर ऑफ डाइल्यूशन हो चाहे कॉन्सेंट्रेशन हो, डाइल्यूशन हो चाहे कॉन्सेंट्रेशन हो, आप आँख बंद करके ये फॉर्मूला लगा देना M one V one is equals to M two V two, आपको हमेशा करेक्ट आंसर मिलेगा। मैं अभी ना स्टार्ट किया है तो अभी ना इसी कॉन्सेप्ट को ना बिना, बिना पेन उठाए, इसी न्यूमेरिकल्स को बिना पेन उठाए आप कर सकते हो। आपको करके भी दिखाओगे, आप ही करके दिखाओगे, मुझे कहने की जरूरत नहीं। आप देख लो M one V one is to M two V two करोगे, किसने बोला सर न्यूमेरिकल कराओ, ले बेटा न्यूमेरिकल कर। मान ले किसने क्वेश्चन दे दिया कि सॉल्यूशन ऑफ, देखना अपने पास, और solution of 10 litres of 0.2 M H C L is diluted to, diluted to 50 liters, calculate final concentration, calculate final concentration, final concentration निकाल के बताइए क्या होगा। मोलैरिटी मतलब कॉन्सेंट्रेशन, दोनों सेम चीज। मोलर कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में कुछ भी बोले ऑप्शन देख के डिसाइड कर लो। मुझे किसने बोला सर इसका सॉल्यूशन बताइए, क्या करने वाले हो बेटा आप? तो sir M one V one is equals to M two V two, मतलब शुरुआत का मोलैरिटी वॉल्यूम, बाद का मोलैरिटी वॉल्यूम। शुरुआत की मोलैरिटी कितनी है सर? 0.2 है। वॉल्यूम कितना है सर? 10 लीटर्स है। सर यहां पे देख लो सर कितना दिया है सर, इसका M2 नहीं पता, इसका वॉल्यूम कितना है 50 है। तो सर यहां से M2 क्या हो जाएगा 0.2 इंटू टेन डिवाइडेड बाई 50 कितना हो जाएगा आपको ही पता है 0.04 एम हो जाएगा।
अच्छा एक चीज और, यूनिट डायमेंशन आप फिजिक्स में जानते हो तो आपको पता है कि सर इस साइड जब मल्टीप्लिकेशन है दोनों साइड तो यहाँ एमएल में डालोगे तो यहाँ भी वॉल्यूम एमएल में लेना पड़ेगा, अगर यहाँ लीटर लोगे वॉल्यूम तो यहाँ भी लीटर लेना पड़ेगा, अगर यहाँ एमएल लिया और गलती से उधर लीटर ले लिया ना बेटा, तुम कर रहे हो घोर पाप, जिसका ना पछतावा अगले एक साल बाद जाके होगा। इसलिए बोल रहा हूं जब भी आपको फॉर्मूला यूज करते हो तो यूनिट्स का जरूर ध्यान रखना, क्योंकि क्वेश्चन में हो सकता है यहाँ एमएल दिया हो वहां लीटर दिया हो, तो भाई साहब एमएल लिखोगे तो इधर भी एमएल लिखना है, इधर लीटर लिखोगे तो इधर भी लीटर लिखना है, क्योंकि यूनिट एंड डायमेंशन आपको परमिशन तभी देगा, ये ध्यान रखना। अगर सर देखोगे molarity into volume, molarity into volume, answer अपने पास लीटर लेना है तो लीटर लो, एमएल लेना है एमएल लो, दोनों साइड सेम लेना पड़ेगा, यूनिट सेम रखना, पक्का देख लो। अच्छा सर आप कोई बोलेगा सर ड्यूरिंग डाइल्यूशन और कॉन्सेंट्रेशन, एक तो क्वेश्चन ये हो गया M one V one to M two V two करते रहो। किसी ने बोला नहीं सर कोई अच्छा क्वेश्चन पूछेगा तो अच्छे क्वेश्चन पूछेगा ना बेटा तो आपको कुछ देगा ही नहीं, बोलेगा सॉल्यूशन, अब देखो ये ऐसे लिख देगा a solution of, a solution of two M is concentrated, concentrated 10 times, what will be final molarity, what will be final molarity, ऐसे दे दिया जाएगा, what will be final molarity, what will be final molarity, क्या होगा फाइनल मोलैरिटी, क्या होगी फाइनल मोलैरिटी, किस तरह की होगी फाइनल मोलैरिटी। सर क्या होगा, सर इसमें तो कुछ दिया ही नहीं है। अरे भाई कुछ नहीं दिया तो एक काम करना, तेरा एम वन दिया है, इनिशियल मोलैरिटी दी है टू एम, अच्छा सर we one और we to तो कुछ दिया ही नहीं है सर, कोई परेशान है, एम टू निकालना है, ये तो पता चल गया कि एम टू निकालना है, सर we one we to दिया नहीं है। अब we one we to नहीं दिया कैसे निकालेगा, तो एक काम करना भाई, कॉन्सेंट्रेटेड 10 टाइम्स, मतलब अगर पहले तेरा वॉल्यूम we था तो अब कितना हो जाएगा सर, कम हो जाएगा। 10 टाइम्स कॉन्सेंट्रेट करना मतलब आपका वॉल्यूम 10 टाइम्स कम कर देना, आपका वॉल्यूम 10 टाइम्स कम कर देना, तो मतलब पहले तेरा वॉल्यूम we था, अब कितना हो जाएगा we by ten. Sir ये देखो M one V one M two V two. कोई भाई एक चीज और, वॉल्यूम को वी ना मान के तुम एक्स मानना चाहते हो, एक्स मान लो, मुझे कोई दिक्कत नहीं। यहां एक्स लोगे तो ये एक्स बाई टेन आ जाएगा। कॉन्सेंट्रेट करना मतलब वॉल्यूम को क्या करते हैं, कम करते हैं। कॉन्सेंट्रेट डाइल्यूट करने का मतलब कॉन्सेंट्रेट, वो वॉल्यूम को क्या करते हैं, बढ़ा देते। डाइल्यूट करने का मतलब वॉल्यूम को बढ़ा देते, कॉन्सेंट्रेट करना मतलब वॉल्यूम को कम कर देते हैं, पक्का। तो सर ये देख लो, अब मुझे किसने बोल दिया कि सर एम वन we one आ गया, two M into sir V is equals to sir V by ten into क्या आ जाएगा एम टू। सर ये देख लो, वी से we cancel out हो गया, सर यहां पे एम टू की वैल्यू कितनी आ जाएगी, टू एम इंटू टेन, और सर आंसर कितना आ जाएगा ट्वेंटी एम हो गया, ट्वेंटी एम निकालते रहो। सर वॉल्यूम नहीं दिया था तो नहीं दिया था कोई बात नहीं, एक का वैल्यू एक्स मान ले, दूसरे का वैल्यू क्या आ जाएगा एक्स बाई टेन आ जाएगा। एक का वॉल्यूम we माना, दूसरे का वॉल्यूम we by ten आ गया। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ो, बोल क्या रहा है, कॉन्सेंट्रेटेड टू मतलब आपने कॉन्सेंट्रेट कर दिया, वॉल्यूम को कम कर दिया। डाइल्यूटेड टू मतलब वॉल्यूम क्या किया आपने, बढ़ा दिया, पक्का। अच्छा मैं तुझे बोल रहा हूं, ये जो दो क्वेश्चन तुमने किए ना, मैं कभी नहीं बोलता, मेरा स्टूडेंट करता भी नहीं है कैलकुलेशन। कैलकुलेशन करनी क्यों है यार? NEET एग्जाम में एक बात बता, तुझे टाइम भी तो बचाना है। अरे टाइम बचाएगा तभी तो कहीं टाइम लगेगा तो दे पाएगा। सब में एक एक मिनट में एक क्वेश्चन करेगा तो फिर क्या ही टाइम दे पाएगा भाई साहब। इसीलिए बोल रहा हूं तुझे, देख एक चीज बताता हूं, ये दोनों क्वेश्चन ना, दोनों न्यूमेरिकल्स अभी विद इन सेकंड तुम ही खुद कर रहे होगे। कैसे? एक सिंपल सी चीज बताता हूं, बेसिक मैथ्स पढ़ाता हूं आप सबको। एक बात बताओ, मैंने क्या लिखा ड्यूरिंग डाइल्यूशन और कॉन्सेंट्रेशन, थोड़ा ध्यान से सुनना, डाइल्यूशन और कॉन्सेंट्रेशन क्या रहने वाला है सर? ड्यूरिंग डाइल्यूशन और कॉन्सेंट्रेशन सब लोगों ने ये लिखा कि sir number of moles of solute constant रहेगा। अब तुम बोलोगे सर इस पे क्या ही क्वेश्चन आएगा? बेटा आएगा ना, जब आएगा तो तुम खुद ही परेशान रहोगे, इसलिए मैं तुम्हारी परेशानी ना अभी सॉल्व कर देता हूं। Number of moles of solute क्या रहेगा? कांस्टेंट। अच्छा, number of moles of solute constant रहेगा, इसका मतलब आप इनडायरेक्ट वे में क्या बोल रहे हो, M one V one is equals to M two V two रहेगा, या फिर सर इनडायरेक्ट वे में आप ये बोलना चाह रहे हो कि मोलारिटी इंटू वॉल्यूम का मल्टीप्लीकेशन क्या रहेगा, कांस्टेंट रहने वाला है। इसका डायरेक्ट अपने पास बात करें तो क्या होने वाला है, अगर डायरेक्ट बात करूं, एक मिनट, मैं डायरेक्ट बात करूं तो ये रहने वाला है, मोलारिटी इंटू वॉल्यूम क्या रहने वाला है, कांस्टेंट रहने वाला है। मोलारिटी इंटू वॉल्यूम क्या रहने वाला है, कांस्टेंट रहने वाला है। अब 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 किसी बंदे ने बोला कि दो लोगों का मल्टीप्लीकेशन, दो लोगों का मल्टीप्लीकेशन फिजिक्स में बेसिक मैथ पढ़, दो लोगों का मल्टीप्लीकेशन अगर कांस्टेंट है तो दो चीजें मिलती हैं, एक्स इंटू वाई कांस्टेंट है तो उसका ग्राफ, उसका ग्राफ मिलेगा। और बेटा ये जो चीजें कर रहा है ना, तुझे मैं लिख के दे रहा हूं, जिस दिन एग्जाम में क्वेश्चन आए ना, मैं सही बता रहा हूं बेटा, उस दिन तू आके thank you बोल रहा होगा। इस तरह की चीजें कोई नहीं बताएगा तुझे। मोलारिटी और वॉल्यूम का ग्राफ बना के देख, रेक्टेंगुलर हाइपरबोला आएगा। क्या आएगा? Rectangular hyperbola. वॉल्यूम बढ़ाएगा मोलारिटी कम हो जाएगी, मोलारिटी बढ़ाएगा वॉल्यूम कम हो जाएगा, पक्का। क्यों? क्योंकि सर आप ही ने तो बोला है, बेसिक मैथ क्या बोलता है, दो लोगों का मल्टीप्लीकेशन अगर कांस्टेंट है तो उसका ग्राफ क्या बोला जाता है, ऐसे बनाया जाता है। सर दो लोगों का मल्टीप्लीकेशन अगर कांस्टेंट है, अगर आपने कोई भी चीज, इसका मतलब यह है, इससे मैं एक चीज और निकाल सकता हूं कि m is inversely proportional to m is inversely proportional to m is inversely proportional to volume, m is inversely proportional to क्या लिख सकता हूं, वॉल्यूम। मोलारिटी को जितना चेंज करेगा ना भाई, देख ध्यान से सुन, अब जो अगला चीज बोल रहा हूं, ग्राफ छोड़, इनवर्सली रिलेशन का मीनिंग समझ। अगर कोई बोलता है कि सर इनिशियली, देखो थोड़ा ध्यान से, इनिशियल है और ये फाइनल है, सर थोड़ा ध्यान से देखना और मेरे साथ साथ ये कॉन्सेप्ट समझना भाई साहब, तेरे सारे क्वेश्चन विद इन सेकंड ना कराए ना तो बोलना कि अरे सर क्या ही चीज हम लोग कर रहे हैं। ये देख, थोड़ा ध्यान से देखना, अगर इनिशियल मोलारिटी एम है और मैंने मोलारिटी को अगर 10 टाइम्स बढ़ा दिया, मोलारिटी को 10 टाइम्स बढ़ा दिया, तो वॉल्यूम पता है भाई साहब, वॉल्यूम पता है कितना हो जाएगा सर, वॉल्यूम कितना हो जाएगा। अगर मोलारिटी बढ़ेगी तो वॉल्यूम अपने आप को कंपनसेट करेगा। रीजन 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 कि भाई साहब अगर मैं बोलूं ना इसको, ये देख, अगर तुझे मैं ऐसे लिख के दिखाऊं ना तो देख, अगर इनिशियल एम ये वॉल्यूम है, शुरुआत का मल्टीप्लीकेशन कितना आएगा, एम इंटू we, तो बाद का भी कितना आना चाहिए, एम इंटू we आना चाहिए। तो सर वॉल्यूम अगर आपका देखेंगे तो वॉल्यूम टेन टाइम्स कम हो जाएगा। अगर इनिशियल और फाइनल कंडीशन को मेजर करोगे, मोलारिटी अगर चेंज हुई, अगर मोलारिटी टेन टाइम्स बढ़ाओगे तो वॉल्यूम अपने आप को क्या करेगा, टेन टाइम्स कम कर लेगा। सर आपको क्वेश्चंस दे, देखो अपने पास, अगर मैं ऐसे लिख दूँ इनिशियल और फाइनल का सेट बना दूँ, इनिशियल और फाइनल बनाऊँ, प्लीज देखना अपने पास। सर मोलारिटी अगर या वॉल्यूम बोलता हूँ, वॉल्यूम को मैंने क्या किया, volume by divide by five कर दिया, वॉल्यूम को डिक्रीज कर दिया, वॉल्यूम डिक्रीज किया है, वॉल्यूम अगर डिक्रीज हो रहा है, खुद सोच मोलारिटी क्या होगी, मोलारिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल था, वॉल्यूम डिक्रीज हो रहा है, मोलारिटी इंक्रीज होगी, कितने से इंक्रीज होगी, फाइव टाइम्स कम किया, मोलारिटी कितने से इंक्रीज हो जाएगी, फाइव टाइम्स हो जाएगी। पक्का? किसने बोला नहीं सर क्वेश्चन देख, अब तुझे मैं इतनी सारी चीजें बता रहा हूँ बेटा, थोड़ा सा सोच, क्यों? क्योंकि सर इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्वेश्चन जब भी आएगा ना, मैं टाइम क्यों दूँगा, मैं क्यों टाइम लगाऊँ भाई, अरे मुझे रेस जीतना है और जीतना भी अच्छे रैंक के साथ है, तो भाई मेरा टीचर के साथ मेरा इस तरह होना चाहिए कि मैं और मेरे सर दोनों के दोनों साथ में एक एक चीज को ऐसी चीजें बना ले कि टाइम क्यों लगाना है, क्वेश्चन करना ही क्यों इतना टाइम लगा के भाई। मुझे पता चल गया सर मैं एम वन we one, ये तो भैया नॉर्मल आदमी कर रहा है, अठारह लाख में से दस लाख लोग ये कर देंगे, लेकिन मेरा स्टूडेंट इस पे भी टाइम नहीं देगा, इस पे भी टाइम नहीं देगा। और मैं दिखाता हूँ कैसे नहीं देगा, कैसे इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, इनिशियल और फाइनल। मैं सर अब क्वेश्चन देता हूँ और मुझे साथ साथ बताना, मुझे साथ साथ बताना, अगर मोलारिटी को अगर मैं ऐसे बोलता हूँ 0.1 एम से, अगर मैं लिखता हूँ कि सर फाइनल मोलारिटी कितनी है 0.1 से 0.2 एम हो रही, थोड़ा ध्यान से सुनना, सुनना आराम से बताना सर, अगर मोलारिटी 0.1 से 0.2 एम हो रही है, मोलारिटी बेटा कितना टाइम्स हो रहा है, टू टाइम्स हो रहा है। ध्यान से पढ़, 0.1 से कहां जा रहा है 0.2, टू टाइम्स हो रहा है, तो सर इसकी वॉल्यूम कितनी हो जाएगी, वन लीटर बाई टू, या मैं बोल सकता हूं 0.5 लीटर हो जाएगा। कैसे? क्योंकि सर जितना मोलारिटी चेंज करेगा वॉल्यूम अपने आप को उतना ही क्या करेगा, उल्टा अपोजिट डायरेक्शन में चेंज कर लेगा। अगर मोलारिटी बढ़ाओगे वॉल्यूम अपने आप को कम करेगा, वॉल्यूम बढ़ाओगे मोलारिटी अपने आप को क्या करेगा, कम कर लेगा। पक्का श्योर हो सर? इनवर्सली प्रोपोर्शनल का अगला क्वेश्चन बेटा अब आप देखो अपने पास, और सारे क्वेश्चन पीछे वाले भी आपको करा के दिखाता हूं, आगे वाले क्वेश्चंस भी आप खुद ही करोगे। अगर मैं ऐसे बोलता हूं कि सर फाइव एम है और यहां पे मैं फिफ्टी एम हो गया, फाइव एम से मैं कहां चला गया, फिफ्टी एम चला गया, तो मेरा वॉल्यूम एक लीटर से क्या हो जाएगा, मेरा वॉल्यूम एक लीटर से कितना हो जाएगा। I hope सब लोगों का हो गया होगा। सर वॉल्यूम मोलारिटी इनिशियल से फाइनल देख लो कितना हो रहा है, टेन टाइम्स, तो सर ये कितना हो जाएगा, टेन टाइम्स डिक्रीज हो जाएगा, और इसका वॉल्यूम कितना हो जाएगा, जीरो पॉइंट वन लीटर, पक्का। तो सर मोलारिटी और वॉल्यूम दोनों इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं ड्यूरिंग डाइल्यूशन और कॉन्सेंट्रेशन। देख बेटा सोचने का तरीका देख कैसे चेंज होता है, जिंदगी में यही चीज सीखनी है कि डर हट जाए तुझे। अब सेम, अब देख ये लिख लिया ना, अब पीछे वाले क्वेश्चन पे आते हैं, पीछे वाले क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन थोड़ा ध्यान से देखना, क्या बोला, कॉन्सेंट्रेट कर रहा है मतलब वॉल्यूम को क्या कर रहा है, टेन टाइम्स कम कर रहा है। ध्यान सुनना, वॉल्यूम को टेन टाइम्स कम कर रहा है तो मोलारिटी क्या हो जाएगी, टेन टाइम्स ज्यादा होगी। क्यों कैलकुलेशन करूं भाई, अरे मेरा स्टूडेंट क्यों कैलकुलेशन करेगा, सीधा सीधा टेन टाइम्स ज्यादा आंसर कितना लिखेगा, ट्वेंटी। सर सीधा सीधा आपने क्या बोला कि सर कॉन्सेंट्रेशन कर रहा हूं, वॉल्यूम को टेन टाइम्स डिक्रीज कर रहा हूं, तो मोलारिटी टेन टाइम्स क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। सीधा सीधा ट्वेंटी एम आंसर आ गया, कोई कैलकुलेशन नहीं। इसके पीछे वाला क्वेश्चन देख, दस लीटर से पचास लीटर, आपने वॉल्यूम कितना बढ़ा दिया, पांच गुना बढ़ा दिया। दस गुना दस लीटर से कितना कर दिया, पचास लीटर, आपने वॉल्यूम कितना टाइम्स बढ़ा दिया, फाइव टाइम्स। वॉल्यूम फाइव टाइम्स बढ़ रहा है तो सर मोलारिटी कितनी हो जाएगी, वॉल्यूम इंक्रीज कर रहा है तो मोलारिटी सर उतनी डिक्रीज हो जाएगी। वॉल्यूम कितना इंक्रीज कर रहा है, फाइव टाइम्स, तो मोलारिटी फाइव टाइम्स डिक्रीज कर जाएगी। देख बेटा आप आंसर कैलकुलेट करके देख, जीरो पॉइंट टू अपॉन फाइव आ जाएगा पक्का। सर कोई क्वेश्चन ना करना नहीं होता, देख इसी को बोलते हैं स्मार्टली काम करना। तुझे ना हर एक चीज देख, अब ये सब चीजें ना सोचना है। अब अगर तू एंगल से नहीं सोचेगा ना तो तुझे भी एग्जाम में वही करेगा जो और लोग करते हैं। और मैं नहीं चाहता कि मेरा स्टूडेंट इस चीज को फेस करे। एग्जाम में जो क्वेश्चन इजी है वो इजी ही लगे उसको, ऐसा नहीं कि बाहर आके लोग बोल रहे हैं अरे यार इजी क्वेश्चन है। अब इजी था और मेरे हर एक स्टूडेंट के लिए इजी है क्योंकि वो क्लास में पढ़ रहा है, अटेंटिवली काम कर रहा है। मानता हूं कि उसको सोचना पड़ रहा है लेकिन वो काम कर रहा है तो पक्का जीतेगा, रेस तो वही जीतने वाला है पक्का। देख ले भाई, अब अगला क्वेश्चन तू करके दिखाएगा पक्का ना, अगला क्वेश्चन करके दिखाओगे बिना, बिना पेन उठाए, बिना पेन उठाए। और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना बेटा कि सर ये क्वेश्चन मैंने करेक्ट किया है विद इन पांच सेकंड, दस सेकंड, चार सेकंड। प्लीज बेटा लिखने की टेंशन मत ले, क्वेश्चन मत लिख, पहले क्वेश्चन वीडियो पॉज करके लिख लेना। मैं चाहता हूं क्वेश्चन जैसे ही आपके स्क्रीन पे आए आप वीडियो पॉज करके टाइम देखना कि पांच सेकंड के अंदर अगर आंसर हो रहा है, समझ जा मेरा पढ़ाना और तेरा पढ़ना दोनों सक्सेसफुल है, मैं सही बता रहा हूं। अगला क्वेश्चन देखना बेटा, अगला क्वेश्चन आप करके दिखाओ मुझे। ये क्वेश्चन विद इन सेकंड देखते हैं कितने लोग करते हैं। मैं कमेंट बॉक्स में मुझे चाहिए कि सर ये वाला क्वेश्चन मैंने पांच सेकंड में किया, दस सेकंड में किया, मेरे से नहीं हुआ, वो भी मंजूर है मुझे। क्वेश्चन करो भाई।
दस एम एल से कहां लेके जा रहा है? एक लीटर। सर अगर मैं लिख के देखना चाहूं तो 10 एम एल से, सर 10 एम एल से वॉल्यूम कहां जा रहा है? एक लीटर में, थाउजेंड एम एल में कन्वर्ट कर रहा हूं। वॉल्यूम कितने से इंक्रीज हो रहा है? हंड्रेड से इंक्रीज हो रहा है। तो मोलारिटी, मोलारिटी कितने से डिक्रीज हो जाएगी? मोलारिटी कितने से डिक्रीज हो जाएगी? हंड्रेड से। देखो लो भाई, मैं आपको लिखने के लिए दिखा रहा हूं, अदरवाइज आप सीधा सीधा कर सकते थे। बस यहां पे जिन लोगों से गलती हुई होगी वो ये गलत कर गए होंगे कि एमएल को लीटर में और लीटर को एमएल में कन्वर्ट नहीं किया होगा। आप सर 10 एमएल को 1 लीटर से डायरेक्ट कंपेयर नहीं कर सकते, 1 लीटर को 1000 एमएल लिख दो, उसके हिसाब से कंपेयर कर लो। क्वेश्चन आपको कैलकुलेशन करने की जरूरत भी नहीं है, एम वन we one करने की जरूरत भी नहीं है। आप सीधा सीधा सर वॉल्यूम क्या हो रहा है? इंक्रीज कर रहा है। वॉल्यूम क्या हो रहा है? इंक्रीज कर रहा है। कितने टाइम्स? 100 टाइम्स। तो मोलारिटी क्या हो जाएगी? डिक्रीज करेगा। कितने टाइम्स? 100 टाइम्स। 18 बाई हंड्रेड, जीरो पॉइंट वन एट। पक्का? चल बेटा सॉल्यूशन देख के समझ में आया कि स्मार्ट कैसे बनते हैं। स्मार्ट लोग ना पैदा नहीं होते, स्मार्ट लोग बनाए जाते हैं, बनते हैं लोग। इतनी सारी प्रैक्टिस करते हैं, इतनी सारी चीजें करते हैं ना, खुद ही आदमी स्मार्ट बनता जाता है। हाँ सर, मोबाइल सोच चलाना सोचना, अभी से आज से 2 साल 4 साल पहले जब तेरे उस मोबाइल नहीं तो लगता था क्या ही चीज़ भाई, पता नहीं क्या ही लोग कर रहे हैं, कौन सा लोग क्या कर रहे हैं। जब तू चीज़ करना शुरू करता तो लगता है भाई यार ये नॉर्मल चीज़ है, ये तो ऐसे ऐसे करना है, ये सारे कॉन्सेप्ट ऐसे ऐसे करने हैं। तो वही सेम चीज़ें सर देख लो अपने पास, ये क्वेश्चन विद इन सेकेंड कर सकते हो तो आंसर अपने पास कौन सा आ जाएगा? थर्ड वन। पक्का डाइल्यूशन हो जाएगा, कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगा, डाइल्यूशन हो गया, कॉन्सेंट्रेशन हो गया। अब मेरे पास मोलैरिटी का एक केस और आता है, वो आपके साथ मैं डिस्कस करने वाला हूं। एक केस और आता है, वो मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं, और वो कंडीशन है सर मिक्सिंग करना। अगर मैं मिक्सिंग करता हूं, अगर मैं मिक्सिंग करता हूं तो मिक्सिंग करने में भी डाइल्यूशन में चीज क्या कांस्टेंट रखी थी? चल बेटा खुद से सवाल पूछ, डाइल्यूशन में क्या कांस्टेंट था? सॉल्यूट कांस्टेंट था। याद रख हमारे पास बाइनरी सॉल्यूशन है और बाइनरी सॉल्यूशन में सॉल्यूट को जल्दी हम चेंज नहीं करते हैं। केमिस्ट्री में हम सॉल्यूट को कांस्टेंट रखते हैं जब तक क्वेश्चन में बोला ना जाए। तो नॉर्मल केस में कोई फॉर्मूला डिराइव करते हैं तो हम हमेशा सॉल्यूट को क्या रखते हैं? कांस्टेंट रखते हैं। अब मुझसे कोई बोलेगा कि सर मिक्सिंग करके दिखाओ, तो मिक्सिंग में क्या हो रहा होता है? मिक्सिंग में एक सिंपल सी बात बताता हूं। मिक्सिंग का मतलब क्या होगा सर? यहां पे भी number of moles of solute क्या रहेगा? कांस्टेंट रहेगा। यहां पे भी number of moles of solute क्या रहेगा? कांस्टेंट रहेगा। मान ले तुमने एक शरबत बनाया, दूसरे दोस्त ने शरबत बनाया, तुम दोनों मिले, तुमने क्या किया, चलो भाई दोनों ग्लास मिला देते, फिर देखते एक नया सॉल्यूशन का क्या बनता है, उसका क्या मिक्सिंग बनता है। सर मिक्सिंग में भी एक चीज याद रखना, number of moles of solute क्या रहता है? कांस्टेंट। हम सॉल्यूट चेंज नहीं करते, सॉल्यूट चेंज नहीं करेंगे, एक बार आ गया वही है, बस उतना ही ध्यान रखो। तो number of moles of solute क्या रहेगा? कांस्टेंट। अच्छा सर कॉन्सेप्ट क्या है, थोड़ा ध्यान से देख बेटा, थोड़ा ध्यान से देख। एम वन इसका वॉल्यूम we one, sir इसको किसके साथ मिक्स कर दिया मैंने, इसको मिक्स कर दिया एम टू और इसको वॉल्यूम we to से, और इन दोनों को मिक्स करने के बाद एक सॉल्यूशन बनाया मैंने, उसका मिक्सचर का मोलारिटी एम मिक्सचर और वी क्या रख दिया, we mixture.
पक्का? देख लो। दो सॉल्यूशन है, इनको मिक्स किया मैंने, इनको मिक्स किया, M2 V2 ऐसे नहीं लिखा हुआ भाई, ऐसा मत सोचना मल्टीप्लीकेशन में लिखा हुआ है। M2 और इसका वॉल्यूम V2 ऐसे दिया हुआ है। इसकी मोलारिटी M1 इसका वॉल्यूम V1 इसकी मोलारिटी M2 इसका वॉल्यूम V2 इसका मोलारिटी मिक्सचर का और वॉल्यूम मिक्सचर। यहाँ पे कॉन्सेप्ट थोड़ा ध्यान से सुनना, मैंने क्या बोला, number of moles of solute क्या रहेगा, कांस्टेंट। सर देख, मैंने कोई शरबत बनाया, उसके अंदर मैंने कुछ शुगर डाला होगा, मेरे दोस्त ने एक शरबत बनाया, उसमें कुछ उसने शुगर डाला होगा, हम दोनों मिलेंगे तो हमने क्या किया, सिंपल दोनों ग्लास को एक साथ मिक्स कर दिया। जैसे घर पे कभी देखा होगा शरबत बनाने के लिए ग्लास में इधर से उधर डालते रहते हैं, उससे मिक्सिंग कर रहे होते हैं, ऐसे ही कुछ किया होगा कभी, वैसे ही सेम चीज। अगर मैं मिक्स कर रहा हूं तो मैंने क्या किया है, मैंने पानी में चीनी कांस्टेंट रखा है, मैंने चीनी अलग से ऐड नहीं किया, मैं उसको बार बार ऐसे इधर से इधर, इधर से इधर, इस ग्लास से उस ग्लास में डाल रहा हूँ, इस ग्लास से उस ग्लास में डाल रहा हूँ, तो उसमें क्या हो रहा है, number of moles of solute क्या है, कांस्टेंट है। Number of moles of solute constant है तो सर उसका फाइनल मोलारिटी क्या होगी, दोनों ग्लास में कितना शरबत का मिठास आएगी, वो कैसे निकालूंगा। एक बात बताओ, इसके नंबर ऑफ मोल्स कितने, एन वन कितने होंगे, molarity M one into V one. Sir इसके नंबर ऑफ मोल्स कितने होंगे, एन टू कितना होगा, M two into V two, यही होगा। और सर मिक्सचर के नॉर्मलिटी, नॉर्मल मिक्सचर की अगर बात करूं तो इसके नंबर ऑफ मोल्स कितने होंगे, M mixture into V mixture होंगे, N mixture into V mixture होंगे। बस एक चीज ध्यान रखना, मैंने क्या बोला, नंबर ऑफ मोल्स सॉल्यूट ना चेंज नहीं हो रहे, मतलब क्या होगा, number of mixture moles of solute in mixture is nothing is equals to N one plus N two, यही होगा। तो मतलब सर ये इस तरह से लिख सकता हूं, molarity of mixture into V of mixture is equals to M one V one plus M two V two. अच्छा मैं दो लोगों का एग्जांपल एक समझा रहा हूं, यहाँ एम थ्री वी थ्री होता तो भी ऐड कर लेते, एम फोर वी फोर होता तो भी ऐड कर लेते, सबको ऐड कर लो। मिक्सचर के अंदर क्या होगा, नंबर ऑफ मोल्स क्या रहेंगे, सबका एडिशन रहेगा, सबका सम रहेगा। अरे दो चार लोग मिल गए, दो चार लोग ग्लास में डाल देंगे तो यहाँ N one plus N two plus N three plus N four add करता रहे भाई, ठीक है। अब देख यहां पे मोलारिटी ऑफ मिक्सचर का फॉर्मूला बता रहा हूं, M one V one plus M two V two divided by volume of mixture. Sir ये ध्यान रखना अपने पास, ये ध्यान रखना, ये ध्यान रखना अपने को ये फॉर्मूला। और अब इस फॉर्मूले में एक चीज अपने पास क्या है, इसमें अब ऐसा नहीं कॉन्सेप्ट यहीं पे खत्म हुआ, यहां पे अब कॉन्सेप्ट है दो, यहां पे दो, दो केसेस आएंगे। कैसे सर, नंबर ऑफ मोल्स आपने क्या किया सर, मैंने नंबर ऑफ मोल्स ना, मैंने नंबर ऑफ मोल्स कांस्टेंट रखा है, N mixture is nothing, N one plus N two किया है, यही किया है, और इसी कॉन्सेप्ट को याद करके यहां किया है। इवन इससे पहले वाले डाइल्यूशन और कॉन्सेंट्रेशन में भी सॉल्यूट के ही मोल्स मैंने लिए थे कांस्टेंट, यहां पे भी वही कॉन्सेप्ट है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना हमें, एक चीज हमें ध्यान रखनी है क्या, कि sir normal, uh, number of moles of mixture is nothing, N one plus N two हो गया, ठीक है। Sir molarity of mixture M one V one plus M two V two divide by क्या हो जाएगा, वी मिक्सचर आ जाएगा। अच्छा सर यहाँ वी मिक्सचर क्या होगा, वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर क्या होगा, ये कंडीशन याद रखना है। सर वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर ना दो हो सकते हैं, case one volume of mixture ना मैं आपको बता रहा हूं, सॉरी वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर क्या हो जाएगा, तो सर वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर अगर देखोगे ना तो वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर आपको आ जाएगा, वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर अगर ध्यान से देखो तो वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर देखना sir, case one सर केस वन क्या बोलूं मैं, इन जनरल हम लोग वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर यही लेते हैं। इन जनरल क्वेश्चन में अगर नहीं दिया है तो आप वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर क्या लोगे, volume of mixture is nothing V one plus V two. Normal case में 100 एम एल आपका शरबत है, 100 एम एल दोस्त का है, मिलाया 200 एम एल बना दिया। लेकिन एक कंडीशन तो ये भी हो सकती है ना कि आपने जैसे ही शरबत बनाया आपका दोस्त आ गया, उसने बोला एक और दोस्त आ गया, तीसरा दोस्त आ गया, उसने बोला यार मुझे भी पिलाओ, मुझे भी पिलाओ, तुम क्या करने वाले हो? भाई चीनी तो है नहीं, तो एक काम करते हो इसी के अंदर थोड़ा पानी मिला देते हैं, उससे क्या हो जाएगा, थोड़ा सॉल्यूशन थोड़ा फीका बनेगा लेकिन बन जाएगा, यार तीनों दोस्त खुश हो जाएँगे पक्का। तो तुम केस टू देखना अपने पास, और केस टू में देखो तो sir volume of mixture, volume of mixture में क्या लिख सकता हूं मैं, ऐड भी कर सकता हूं, कुछ चीजें ऐड भी कर सकता हूं। अब तुम बोलो सर क्वेश्चन में कब पता चलेगा, अभी क्वेश्चन देखेंगे उसमें आपको बताया जाएगा क्लियरली कि सर इसमें डायरेक्ट ऐड किया जा रहा है या फिर कुछ और ऐड किया जा रहा है। आप कॉमन सेंस तो लगा ही लोगे। अगर मैं दो चीजें बोल दूं, मैं बोलूं यार दोस्त है 100 एम एल मैं लेके आया, 100 एम एल वो लेके आया, बताओ सॉल्यूशन कैसे बनेगा, तो इसका मतलब क्या हो गया, 100 प्लस 100 200 एम एल मिक्सचर का वॉल्यूम हो गया। लेकिन अगर मैं ऐसा बोलूं यार 200 एम एल मैं लेके आया, 200 एम एल मेरा दोस्त लेके आया, और ना वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन 500 हो गया, इसका मतलब क्या है, 200 एम एल मैं लेके आया था, 200 दोस्त लेके आया, तो 400 हुए। लेकिन भाई वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन 500 कैसे हो गया होगा, क्योंकि 100 एम एल आपने सर पानी भी डाला होगा, यही होगा ना। सम-, समझो क्वेश्चन, क्वेश्चन को क्या बोला, मैं अगर नॉर्मल ऐसे बोलूं कि यार 200 एम एल मैं लेके आया, 200 एम एल मेरा दोस्त लेके आया और हमने सॉल्यूशन बनाया, सॉल्यूशन मजा आया पीने में, तो इसका मतलब क्या है सर 200, 200, 400 एम एल बनाया सर ने। लेकिन अगर मैं ऐसा बोलूं 200 एम एल, 200 एम एल और सॉल्यूशन का वॉल्यूम हमने चेंज करके 600 एम एल बना दिया, तो भाई 600 एम एल चमत्कार तो हो नहीं रहा होगा। 200 एम एल इसका मतलब क्या डाला होगा मैंने, पानी डाला होगा पक्का। तो सर ये देख लो अपने पास केस वन और केस टू, ये मिक्सिंग का कॉन्सेप्ट है। और मिक्सिंग का कॉन्सेप्ट ना अपने पास देख लो दो टाइप के ऑप्शन होते हैं। देख ले दोस्ती तुझे दिखानी है अब किस तरह से दिखानी है, V one plus V two दिखानी है या V one plus V two plus volume of water दिखाना है पक्का। वॉल्यूम ऑफ वाटर का गेम ऐसे, ये सारी चीजें ना बेटा डेली लाइफ में करने को मिल सकती हैं, लेकिन उसके लिए पहले कॉलेज पहुँचना है, ठीक है ना। सारी चीजें डेली लाइफ में करने को मिल सकती है, बट उसके लिए कॉलेज पहुँचना है। कॉलेज में ना मिक्सिंग बहुत अच्छी से सिखाई जाएगी, ऐसे ऐसे कैसे ऐसे मिक्स करना है, कितना मिक्स करना है, कितना 30 एम एल 40 एम एल किस तरह मिक्स करना है, अगर तीन दोस्त आ गए तो उसी को कैसे बांटना है, सब कुछ पता चल जाएगा। वो अच्छे लोगों के साथ अच्छी बातें होती हैं, ठीक है ना। तो कॉलेज पहुँच, ठीक है। अगर बाई द उस दिन नहीं आया तो मुझे कॉल करना, मैं डाइल्यूशन बता दूँगा कैसे डाइल्यूट करना है और कैसे कॉन्सेंट्रेट करना है, कैसे मिक्सिंग करनी है, ठीक है। कॉलेज पहुँच और वहाँ से बोल करिए सर ये मैं मिक्सिंग नहीं भूल गया, मैं पक्का बता रहा हूँ, उस दिन किसी टीचर की जरूरत नहीं पड़े तो खुद ही मिक्स कर लेगा, ठीक है। चलो अब मैं बोल रहा था कि सर ये मिक्सिंग हो गया एन वन। अब किसने बोला सर क्वेश्चन बताओ, क्वेश्चन देख बेटा ध्यान से, इसके क्वेश्चन बड़े अच्छे से बनेंगे, देखना ध्यान से। अगर मैं बोलता हूँ, अगर मैं बोलता हूँ calculate, calculate molarity of mixture, थोड़ा ध्यान से देखना, calculate molarity of mixture, F F F, थोड़ा ध्यान से पहला, पहला क्वेश्चन देखो, if 200 ml of 200 ml of 0.1 m HCl is 200 ml of 0.1 m HCl is mixed with, mixed with sir 300 ml of 300 ml of 0.2 m HCl. Sir पहला क्वेश्चन तो ये है, मुझे ना बस एक चीज देखना, अभी देखो दूसरा ऑप्शन भी बता रहा हूं, रुक जाओ आराम से करना, पहले ये देख लो 0.1 M H C L is mixed with, sir ये जानबूझ के मैं ये दोनों क्वेश्चन साथ में दे रहा हूं ताकि आपको वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर का कॉन्सेप्ट याद रहे। 300 M L of 0.2 M H C L, लेकिन and, and, and B part में volume of solution is made to, volume of solution is made to, volume of solution is made up to, made up to 750 ml. दोनों केस में आपको क्या निकालना है, molarity of mixture. Sir mixing हो रही है, एक सॉल्यूशन दूसरे सॉल्यूशन से मिक्स कर रहा है, लेकिन बेटा पहले केस में क्या हो रहा है खुद से सोच। पहले केस में नॉर्मल मिक्सिंग हो रही है, मतलब यहां वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर क्या लेगा, V one plus V two. क्यों? क्योंकि सर कुछ दिया ही नहीं है, जब कुछ नहीं दिया है तो नॉर्मल केस ले ले। नॉर्मल केस क्या हो जाएगा तेरे पास, नॉर्मल केस क्या हो जाएगा तेरे पास सर, नॉर्मल केस क्या हो जाएगा, अगर वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर की बात करें तो वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर क्या हो जाए, sorry volume of mixture, molarity of mixture निकालना है। पहले केस में मोलैरिटी ऑफ मिक्सचर क्या हो जाएगा सर, किसी को दिक्कत ये M one V one plus M two V two, और यहां पे वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर मैं सीधा सीधा V one plus V two लिख रहा हूं। क्यों? क्योंकि सर यही दिया है, 200 एम एल को 300 एम एल से मिक्स कर दो, क्या होगा सर यहां पे। अच्छा कुछ लोग, हाँ एक चीज और, कुछ लोगों को डाउट आता है कि सर वॉल्यूम किसमें लेंगे, एमएल में लेंगे या लीटर में। बार बार बोल रहा हूं, डाइल्यूशन का केस हो चाहे मिक्सिंग का केस हो, यूनिट सेम रखना। अगर मैं ऊपर यूनिट 200 एमएल ले रहा हूं ना, अगर तू बोलेगा नहीं सर मैं लीटर में लूंगा, ले ले भाई कोई दिक्कत नहीं, लेकिन तेरा ही काम फालतू का बढ़ेगा, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन तेरा काम इसलिए बढ़ेगा क्योंकि भाई तू हमेशा परेशान रहेगा कैलकुलेशन को लेके। देख भाई लीटर में कन्वर्ट करेगा, ये टोटल कितने हो जाएंगे, 500 अपॉन थाउजेंड। मैथ्स लगा बेसिक, सारा थाउजेंड कैंसिल आउट, कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा। बस याद रखो ऊपर एमएल लोगे तो नीचे भी एमएल लेना पड़ेगा, यहां एमएल है, यहां एमएल है, यहां एमएल है, सब चलेगा, यूनिट डायमेंशन सब कैंसिल आउट होना है, तो कोई टेंशन ही नहीं। कैलकुलेट करके देख लो अपने पास, ये 20 आ गया, ये 60 आ गया, डिवाइड बाई कितना आ गया 500। सर इसका आंसर कितना आ गया 80 बाई 500, या फिर इसको मैं बोलना चाहूं तो कितना हो जाएगा सर, ये कितना हो जाएगा 0.16 एम। मोलैरिटी ऑफ मिक्सचर कितना आ गया 0.16 एम आ गया। लेकिन, लेकिन अगर सर सेकंड क्वेश्चन कोई अटेम्प्ट करना चाहता है, अगर कोई सेकंड क्वेश्चन अटेम्प्ट करना चाहता है तो वहां पे आपको molarity of mixture M one V one plus M two V two divided by V one plus V two नहीं लिख सकते आप, V one plus V two नहीं लिख सकते, आपको क्या लिखना पड़ेगा, वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर। क्यों?
क्योंकि सर वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर अगर आप V1 plus V two लिख दोगे तो सर कितना एमएल होगा, 200 प्लस 300, 500 एमएल होना चाहिए। लेकिन वो क्या लिख रहा है लाइन में सर, सेकंड क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, solution is made up to 750 ML, मतलब सॉल्यूशन में आपने 250 एमएल क्या लगा दिया, पानी डाल दिया। 250 एमएल क्या बना दिया, पानी डाल दिया। तो भैया 250 एमएल पानी डाल दिया आपने सॉल्यूशन में, इसका मतलब volume is this case V1 plus V two नहीं है, V1 plus V two plus ढाई सौ एमएल पानी है। तो सर इस केस में M1 कितना है सर, अगेन M1 कितना है 200 इंटू 0.1 प्लस यहां पे 300 into 0.2। Number of mole solute की उतना ही है लेकिन वॉल्यूम चेंज हो गया और अब की बार वॉल्यूम कितना हो गया, 750 हो गया। सर इसको भी कैलकुलेट करेंगे, 80 बाई 750 आ जाएगा और इसका आंसर 8 बाई 75 एम आ जाएगा। दोनों के केस में डिफरेंस, इसका 8 बाई 50 आया, उसका कितना आ गया 8 अपॉन 75 पक्का। तो मोलारिटी ऑफ मिक्सचर बोला जाए तो उसके केस में सर फॉर्मूला सेम रहेगा, कॉन्सेप्ट सेम रहेगा, बस आपको दो चीजें चेक करनी है। एक सर अपने पास वॉल्यूम कैसा है, वॉल्यूम सीधा सीधा ऐड हो रहा है तब तो V1 plus V two ले लो, और प्लस अगर वॉल्यूम में V1 plus V two plus volume of water आ रहा है तो वैसे ले लो, कोई दिक्कत नहीं। पक्का वॉल्यूम ऑफ मिक्सचर कैसे चेंज होगा, कैसे फ्लक्चुएट करेगा वो जरूर देख लेना। पक्का सर श्योर हो, ये चीजें देख ले भाई, कोई दिक्कत किसी को, श्योर हो? अच्छा सर अब मुझे किसी ने क्वेश्चन दे दिया तो मैं निकाल सकता हूं। क्या फॉर्मूला है मिक्सिंग का, डाइल्यूशन का कॉन्सेप्ट क्या था? डाइल्यूशन का कॉन्सेप्ट ये था कि number of moles of solute constant रहेगा और एक ही सॉल्यूशन को डाइल्यूट करना है या कॉन्सेंट्रेट करना है। इसमें क्या है, दो लोगों को मिक्स करना है, दो लोगों को मिक्स करना है। अब कोई बोलेगा sir acid plus base mix होगा तो भैया न्यूट्रलाइजेशन पे आएंगे, अभी स्टोइकियोमेट्री आने दो, जिंदगी में न्यूट्रलाइजेशन भी करेंगे, आप टेंशन मत लीजिए, अभी मत सोचिए फालतू की चीजें, अभी आप ये जानिए कि मुझे क्वेश्चन कैसे करना है। पक्का किसने बोला सर एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, अब एक काम करते हैं क्वेश्चन दे दो हमें। सर ये बेटा क्वेश्चन, अब मैंने जानबूझ के थोड़ा टेढ़ा क्वेश्चन लिखा है, मैं जानबूझ के आपसे चाहता हूं, आप, आप थोड़ा सा ना आपको टॉर्चर करना मैं जानबूझ के भी चाहता हूं, इसलिए टॉर्चर करना चाहता हूं कि मुझे पता है हीरे को तराशना होता है ना तो उसको हीट और प्रेशर देना पड़ता है। सिमिलरली आपको अगर डॉक्टर बनाना है ना तो सर हमें थोड़ा सा प्रेशर देना पड़ेगा। आप देख लो वहां पे क्या बोला जा रहा है, इक्वल वॉल्यूम मिक्स हो रहा है किसका, 0.1 एम AgNO3 का, 0.2 एम NaCl का। वो क्या पूछ रहा है, concentration of nitrate ion. Sir आप तो बोल रहे थे मिक्सिंग करेंगे तो सिंपल सिंपल सीधा सीधा मिक्स होगा, M one V one plus M two V two होगा, यहां तो नाइट्रेट आयन बोल रहा है। आयन कैसे होता है बेटा आपको ही पता है, अगर आप देखो ध्यान से, अब देखो एक तो एक तो ऐसे शॉर्टकट बताया तो ये, ये कॉन्सेप्ट सिंपल फिर से आयनिक इक्विलिब्रियम में फिर से आएगा, वहां पे भी यही सेम चीज यूज करनी। इक्वल वॉल्यूम अगर किसी का बोले ना तो आंख बंद करके वन वन लीटर ले लिया करो, अगर लगता हो या तो ऐसे तो वी वी लीटर ले लो, वी लीटर ले लो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर बाई the way लगता हो नहीं सर मुझे वी से डर लगता है, एक्स से डर लगता है, एक लीटर वॉल्यूम ले लिया करो। क्यों? क्योंकि उससे फायदा हो जाएगा। देखो अपने पास सर इसका सॉल्यूशन निकालोगे ना आपको सॉल्यूशन दिख जाएगा। सॉल्यूशन कैसे करूंगा इस क्वेश्चन का, तो थोड़ा देखना सर, मिक्सिंग का बाकी जो क्वेश्चन होगा ना बहुत आसान सा होगा। आप डीपीपी सॉल्व करोगे, I think सब लोग डीपीपी सॉल्व कर रहे हैं तो आसान सा होगा, आप उसकी टेंशन मत लो। लेकिन ये क्वेश्चन मैं क्लास में चाहता हूं आपके साथ डिस्कस करना, आपके साथ चाहता हूं मैं कि आप साथ साथ डिस्कस करो, चीजों से सीखो, क्योंकि ये सीखना मेरे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, देखो अब मुझे क्या बोला सर, मैं एक काम करता हूं, 1 लीटर ऑफ इक्वल वॉल्यूम बोला ना, तो मैं एक काम करता हूं, और आज से ये शॉर्टकट ध्यान ही रखना अपने पास, इससे क्या होगा ना तुम्हारी जिंदगी आसान रहेगी। 1 लीटर दोनों को मिक्स कर दिया सर, इससे मुझे क्या निकालना है, मोलारिटी ऑफ नाइट्रेट आयन निकालना है। ठीक है, मोलारिटी किसी के कैसे निकालते हैं सर, उसके नंबर ऑफ मोल्स निकालते हैं, divide by volume of solution, किसमें लेते हैं, लीटर्स में। जब बेटा कुछ ना आए ना, बेसिक्स पे आ जाओ। जब कुछ ना आए ना, मैं सिंपल सा एक शॉर्टकट जानता हूं कि जब कुछ ना आए ना एग्जाम हॉल में चुपचाप बेसिक्स पकड़ लो। बेसिक्स क्या कहता है कि सर उसकी कॉन्सेंट्रेशन निकालनी है तो कॉन्सेंट्रेशन ऐसे ही निकालोगे। अब तुम बोलोगे सर नाइट्रेट का मोल, सर क्या सर अब नाइट्रेट का मोल्स नहीं पता। एक बात बताना, number of moles of AgNO3 निकाल सकते हो, मोलैरिटी इंटू वॉल्यूम लीटर्स में लेके कर सकते हो। 0.1 इंटू वन कितने मोल्स हो गए, 0.1 मोल्स ऑफ AgNO3 हो गया। और तुम्हें भी पता है कि सर AgNO3 टूटेगा, AgNO3 अगर टूटता है तो कौन सा आयन देगा, Ag plus देगा, और कौन सा आयन देगा, NO3 minus देगा। अगर इसके 0.1 मोल हैं तो सर इसके भी टूटने के बाद 0.1 मोल बनेंगे और इसके भी टूटने के बाद 0.1 मोल बनेंगे। सर आ गया, सर देख लो अपने पास इसकी वैल्यू कितनी आ गई, 0.1 मोल आ गया। सर अब बताना मुझे वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, यहां पे एक गलती और, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन गलती से भी मत कर देना अभी question solve. Volume of solution अब कितना होगा, तो सर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन पता है कितना लेने वाला हूं, 2 लीटर। क्यों? क्योंकि सर मिक्स होने के बाद NO3 देगा एक ही आदमी, लेकिन मिक्स होगा तो सॉल्यूशन तो बड़ा ही हो जाएगा ना, कितने सॉल्यूशन हो जाएगा, 2 लीटर का। और इसीलिए मेरा आंसर यहां से कैलकुलेट करोगे तो क्या आ जाएगा, 0.05 एम। सर ये देख लेना अपने पास, ये सब क्वेश्चंस, ये सब question one of the best questions में से आएंगे। और जब आएंगे ना भाई साहब, आपका रैंक ऊपर सीधा, मतलब आपको एक क्वेश्चन आ रहे हो तो सीधा रैंक जंप कर जाएगी। इसलिए मैं बोल रहा हूं आपको इस तरह के क्वेश्चन सीखो। आपको मैंने मिक्सिंग सिखाया, लेकिन मिक्सिंग में मैंने अलग अलग सॉल्ट लेके सिखाया। रीजन यार normal mixing M one V one plus M two V two वाला सब लोग कर लेंगे यार, वो दिक्कत नहीं। लेकिन ये सीखना जरूरी है कि सर अगर एक आयन का पूछ दिया तो कैसे निकालेंगे। AgNO3 टूटेगा, उसके नंबर ऑफ आयंस निकाल लो, नंबर ऑफ आयंस, क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ नाइट्रेट आयन पूछा जा रहा है आपसे, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ नाइट्रेट आयन पूछा जा रहा है। अच्छा कोई बोले सर NaCl का क्या रोल है, भाई कोई रोल नहीं है, बस इसका वॉल्यूम ऐड होगा, 1 लीटर प्लस एक। क्यों? क्योंकि सर NaCl थोड़े नाइट्रेट देता है यार, NaCl क्या देगा, Na plus देगा और Cl minus देगा, यही देगा ना, Na plus देगा नहीं तो Cl minus देगा, बस हो गया। इसी को उठा के कर लो पक्का। अब चलो अब अगला क्वेश्चन देख ले भाई, सोच ले, कुछ और दिक्कत आ रही है तो सोच लो भाई, कुछ और दिक्कत हो तो सोच लो कैसे करेंगे पक्का। चलो ये क्वेश्चन तुम लोग करके देखो।
ये क्वेश्चन तुम लोग करके देखो। आपके यार मोल्स दिया है, वॉल्यूम दिया है, मुझसे बोला जा रहा है मोलैरिटी ऑफ सीएल माइनस बताओ। बेटा बहुत सही सही क्वेश्चंस हैं, खजाने में ना अच्छे अच्छे क्वेश्चंस में लेके आता हूँ, टेंशन मत ले, हर एक दिन तेरा रिवीजन होता रहेगा तो उसकी टेंशन मत ले, तेरा ही सिलेक्शन होगा, ये मैं लिख के दे रहा हूँ तुझे, बस तू करता जा, बातें मान कर। बता क्या होगा। 0.2 मोल ऑफ HCl किया, 0.2 मोल ऑफ HCl किया, 0.2 मोल ऑफ HCl है और 0. एक सिंपल सा सर क्या निकालना है, मुझे जब भी कुछ पूछे ना तो मैं सीधा सीधा पहले बेसिक पे चला जाता हूं, और एग्जाम हॉल में यही आदत रखा करो, इससे क्या होगा ना तुम्हारा कॉन्सेप्ट बहुत तगड़ा रहेगा कि यार मुझे जब कुछ नहीं आता ना तो मैं क्या करता हूं, बेसिक्स पकड़ लेता हूं, उससे मेरा काम बन जाएगा, ये मुझे लगाना है। अब यार number of moles of Cl minus मिल जाए, divide by volume of solution, volume of solution दिया हुआ है sir, volume of solution ml में दिया है, तो सर उसको कितने से डिवाइड कर दूंगा, 1000 से, तो ये क्या हो गया, लीटर आ गया। Number of moles of Cl minus missing है, Cl minus कैसे निकालेगा, तो सर HCl टूटता है तो H plus होता है, प्लस क्या बन जाता है, Cl minus. Sir इसके 0.2 मोल्स हैं तो सर इससे कितने H plus बनेंगे, 0.2 मोल, और Cl minus कितने बनेंगे, 0.2 मोल। सर CaCl2 है, CaCl2 के टूटने से सर CaCl2 के टूटने से क्या बन जाएगा, सर इसके 0.1 मोल हैं, इसके अगर 0.1 मोल है तो इसके 0.1 मोल बनेगा, लेकिन इसके कितने बन जाएंगे, 0.2 मोल्स। सर देख लो अपने पास, ये देख लो number of moles of, sir number of moles of chlorine कहां कहां से आएगा, सर 0.2 प्लस 0.2 कितने मोल्स हो गए, 0.4 मोल्स हो गए, और 0.4 मोल्स को डिवाइड कर दो सर किससे, सर 0.4 डिवाइडेड बाई 1 बाई 2, सर ये ऊपर आके 2 कितने से हो जाएगा, 0.8 एम। सर देख लो अपने पास ऑप्शन, सेकंड ऑप्शन देख लो, ये देख लो मैंने क्या किया सर, अपने को ये निकाल के दिखा दिया कि सर HCl और CaCl2 से, इन दोनों से sir number of moles of Cl minus कैसे आ रहा है। मिक्सिंग करने का एक तरीका ये भी हो सकता है सर, आपको हमेशा M1 V1 नहीं लगाना है, इसीलिए जानबूझ के ये क्वेश्चंस डाले, क्योंकि बहुत सारे लोग रट्टा मारने के मास्टर हो जाते हैं, हर एक जगह M1 V1 plus M2 है, कहाँ है M1 V1, जरूरी थोड़ी ना हमेशा कि मिक्सिंग करने के बाद हमेशा M1 V1 ही लगाना है, कुछ बेसिक कॉमन सेंस भी लगानी है। कॉमन सेंस कहने में कॉमन लगता है लेकिन भाई साहब होना बहुत डिफिकल्ट है, और दिमाग यूज करना, इंटेलिजेंट होना इंपॉर्टेंट है अपने लिए। इंटेलिजेंट बनना जाता है, बना जाता है कैसे ही भाई, बार बार अलग अलग टाइप के सिचुएशंस में आपको ढाला जाता है, आपको अलग अलग टाइप की सिचुएशन दी जाती है, तभी आप इंटेलिजेंट सोच पाओगे, अच्छा हाँ यार इसमें तो ऐसे भी सोचना है, इसमें ऐसे भी सोचना है। तो मोलैरिटी ऑफ मिक्सचर हो जाएगा सर, श्योर हो, मोलैरिटी ऑफ मिक्सचर क्लियर है। तो मोलैरिटी के केस में दो कंडीशंस थी, डाइल्यूशन और अपने पास मिक्सिंग। डाइल्यूशन और क्या था अपने पास, मिक्सिंग था, डाइल्यूशन और मिक्सिंग। चल बेटा एक क्वेश्चन और अल्टीमेट क्वेश्चन देता हूं, एक क्वेश्चन और अल्टीमेट क्वेश्चन देता हूं खजाने का, ये निकाल के सब लोग दिखाओ।
उसके बाद हम लोग मोलालिटी, मोलारिटी को खत्म करके मोलालिटी की तरफ मूव करेंगे। मोलारिटी अपने पास, ये क्वेश्चन देखो, मोलारिटी अपने पास volume of water that must be added. अब क्या पूछ रहा है, वॉल्यूम ऑफ वाटर पूछ रहा है। ये क्वेश्चन सब लोग ट्राई करके देख, ये क्वेश्चन ट्राई करके देख बेटा। और कल की क्लास में मोलारिटी मिक्सिंग फिर से हम लोग देख रहे होंगे, क्वेश्चंस लेके आऊँगा मैं, लेकिन उससे पहले सब लोग ये ट्राई करके देख लो। मुझे ये सारे क्वेश्चंस चाहिए आपसे, ये सारे क्वेश्चंस आपसे मुझे चाहिए। क्वेश्चन कैसे आएगा सर, यहाँ तो सब कुछ ही दिया हुआ है, तो भैया सब कुछ दिया है तो क्या करना है, क्वेश्चन ही तो करना है, करो। क्या करोगे सर, मोलारिटी ऑफ मिक्सचर का फॉर्मूला आपने क्या बताया था, M one V one plus M two V two और divided by volume of mixture. Sir यहाँ V one plus V two ले सकता हूं क्या? नहीं, क्योंकि क्वेश्चन पहले ही लिखा है कि पानी ऐड किया गया है, मतलब पानी that must be added to a mixture of this plus this, इसको मिक्स करने में। तो इसका मतलब क्या हो गया सर, मोलारिटी ऑफ मिक्सचर दिया गया है, एम वन कितना है सर, 250 इंटू 0.6। सर एम एल में ले रहा हूं, कोई टेंशन तो नहीं है? नहीं है भाई टेंशन, तो लेना अपने पास। सर इसका वॉल्यूम कितना होगा, 250 प्लस 750 प्लस कुछ वॉल्यूम हमने क्या ऐड किया होगा, पानी का भी ऐड किया होगा। टोटल वॉल्यूम वी मिक्सचर क्या होगा, ये होगा। तो सर इसको सॉल्व करना शुरू करो, ये 0.25 हो गया, ये 0.25 हो गया, ये कितना हो गया 150 हो गया, ये कितना हो गया 150 हो गया, और ये कितना हो गया 1000 plus volume of water. Solve करेंगे कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करते हैं मैथमेटिकली तो 1000 से ये कितना हो गया 250 और प्लस, अ, 0.25 volume of water is equals to कितना हो गया 300। तो 0.25 volume of water is nothing, 300 minus 250, 50, तो वॉल्यूम ऑफ वाटर एम एल में कितना आ जाएगा 50 अपॉन 0.50 अपॉन 0.25। सर ये डेसिमल इधर चला जाएगा और ये कितना आ जाएगा 200 एम एल। 200 एम एल आपका क्या आ जाएगा, वॉल्यूम आ जाएगा। सर 200 एम एल आप क्या कर रहे हो, पानी ऐड कर रहे हो, बस ये ध्यान रख भाई, हो गया। क्वेश्चन में देख तेरे पास कॉन्सेप्ट के नाम पे एक कॉन्सेप्ट और उसके अलग अलग वेरिएशन। बोल रहा है पानी कितना ऐड करोगे, यार पानी कैसे पता चला, तो sir V one plus V two तो पहले से पता था, तो वॉल्यूम ऑफ वाटर क्या मान लोगे, वी मान लो, निकालते रहो वॉल्यूम ऑफ वाटर, उसके हिसाब से कैलकुलेशन कर लो, उसके हिसाब से चीजें सोच लो कि यार मैं कैसे कैसे कर सकता हूं, किस तरह से चीजें सोच सकता हूं, पक्का हो जाएगा सर। श्योर हैं आप ये लोग, आप सब लोग ये कर लेंगे कि हाँ सर ये मैं कर सकता हूं, पक्का देख लो, नॉर्मल चीजें हो जाएँगी। चलो मोलारिटी हो गई, मोलारिटी के सारी कंडीशंस हमने चेक कर लिया है, मोलारिटी की सारी चीजें हमने कर ली हैं। अच्छा स्ट्रेंथ पढ़ा है, मोलारिटी पढ़ी है, स्ट्रेंथ पढ़ा है और मोलारिटी पढ़ी है, तो स्ट्रेंथ और मोलारिटी में कोई रिलेशन निकाल सकता है क्या? चलो एक सिंपल सा, एक सिंपल सा एक, एक क्वेश्चन देता हूं, derive the relation between strength and molarity.
आप करके देखो स्ट्रेंथ और मोलैरिटी का क्वेश्चन, और मुझे कमेंट बॉक्स में बताना कि सर मैंने कर लिया था, आपसे पहले कर लिया था। Derive the relation between strength and molarity. Strength और मोलैरिटी के बीच में एक रिलेशन निकाल के दिखा दो मुझे। मुझे किसने बोला कि सर ये डिराइव करके दिखाओ। मैं अगर रिलेशन के बारे में बात करूं, relation between strength and strength of solution, relation between strength of solution and molarity, molarity और स्ट्रेंथ के बीच में रिलेशन निकाल के दिखाओ। देख बेटा अपने को ना, अब देख जिस जिस एंगल से तू सोच सकता है ना, उस उस एंगल से मैं सोचवाऊंगा तुमसे और तुम ही क्वेश्चन करके दिखाओगे मुझे। इतना सर एक चीज जान जाओ, मैं तेरा भला चाहता हूं इसलिए तेरे से मेहनत करवा रहा हूं, ठीक है ना। मुझे नहीं चाहिए कि हाँ मैं बार बोलता हूं, मुझे ऐसे थैंक यू मत बोल या सर मैं बहुत अच्छा पढ़ाता हूं, मुझे चाहिए ही नहीं। रीजन कि भैया ये बोलना बहुत बड़ी बात नहीं है। मुझे पता है ज़्यादा खुशी कब होगी, जब तू कॉलेज में पहुंचेगा ना और दो साल बाद एक साल बाद कहीं पे पब्लिक प्लेटफॉर्म बोला अरे सर मैंने आपका स्टूडेंट था, तो वो जो पढ़ के मैसेज मजा आता है ना, वो अल्टीमेट लेवल हैप्पीनेस लेके जाता है, ठीक है ना। तो थैंक यू बोलने का सबसे बेस्ट तरीका तुझे सिलेक्शन लेके जाना है, पक्का ना, तो बेस्ट है। मुझे थैंक यू बोलने से बेटर है कि ये बोल कि सर मैं इस बार सिलेक्शन लूंगा, दिन भर में चार बार बोल, कम से कम अपने अंदर एक मोटिवेशन रहेगा कि सिलेक्शन होना है, होना है, होना है। सोचना इसमें क्या होगा, आज पहली बार तो खुद से डिराइव करने की कोशिश कर, सर क्या सोच सकता हूं मैं, कुछ हो सकता है क्या, कुछ हो सकता है क्या। स्ट्रेंथ क्या होता था, मास ऑफ सॉल्यूट। स्ट्रेंथ क्या होता था, mass of solute divide by volume of solution, किसमें लेते थे हम लोग, लीटर्स में, यही था ना, पक्का। अच्छा तो एक काम करते हैं, एक काम कर लेते हैं। मोलारिटी क्या था, तो sir number of moles of solute divided by volume of solution था, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन था किसमें, लीटर्स में। अच्छा तो एक काम करो, इसको ऐसे भी लिख सकते थे ना हम लोग, इसको ऐसे भी लिख सकते थे, कल ही हमने लिखा है, आज भी फिर से दोबारा लिखा है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन लिखा है हम लोगों ने, किसमें, लीटर्स में लिखा है, पक्का। तो एक बात बताओ, ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, ये क्या है सर, ऊपर वाले को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा। तो molarity is nothing strength upon molar mass of solute है क्या, molarity is nothing strength upon molar mass of solute है क्या, या फिर अगर मैं स्ट्रेंथ के बारे में बात करूं तो strength is nothing molarity into molarity into sir किससे मल्टीप्लाई कर दो, मोलर मास ऑफ सॉल्यूट से, किससे मल्टीप्लाई कर दो, molar mass of solute, molar mass of solute, पक्का। ये molar mass of solute, strength क्या हो जाएगा, molarity into molar mass of solute, पक्का। देख लो ये रिलेशंस अपने पास निकाल सकते हो। तो डेरिवेशन के नाम पे कुछ नहीं है, लेकिन हाँ ये फॉर्मूला अगर तुमने डायरेक्ट नहीं देखा हुआ है ना, तो तुम जाओगे एग्जाम हॉल में और बेहोश होगे, पड़े रहोगे, अरे यार पता नहीं यार ये तो चीज पढ़ी ही नहीं थी। भाई ये शॉर्टकट से ना आपका काम आसान हो जाता है, आपकी चीजें आसान रहती है। जैसे कहीं पे स्ट्रेंथ दिया है, मोलारिटी पूछे, कुछ नहीं, स्ट्रेंथ दिया है, मोलारिटी पूछ रहा है, divide by molar mass of solute कर दो। कहीं मोलारिटी दी है, स्ट्रेंथ पूछ रहा है, मल्टीप्लाई कर दो, हो गया। कहीं भी क्वेश्चन दिया हुआ है तो जैसे मैं अगर ये ले दूं, अगर मैं एक सिंपल चीज दे दूं, अगर मुझसे किसने बोला कि सर कैलकुलेट करो, अगर मुझसे किसने बोला कि सर कैलकुलेट, सॉरी कैलकुलेट करने का ऐसा कुछ बोल दिया, अगर कैलकुलेट करने का बोल दिया जाए कि सर ये फॉर्मूला दिया था आपने तो कैलकुलेट, अगर मैं ऐसे बोल दूं calculate molarity of, molarity of.
NaOH solution having, having strength 100 gram per litre. ये क्वेश्चन ये दिया हुआ है। किसने बोला सर स्ट्रेंथ ऑफ सॉल्यूशन बताइए, strength of NaOH solution, strength of NaOH solution, NaOH solution having molarity, having molarity, molarity दी है, मोलारिटी दी है सर टू एम। बताओ दोनों में क्वेश्चन कर सकते हो, ये दोनों क्वेश्चन फास्ट फास्ट निकाल सकते हो क्या, ये दोनों क्वेश्चन फास्ट फास्ट निकाल सकते हो क्या, जल्दी दोनों क्वेश्चंस कर सकते हो क्या, ये दोनों क्वेश्चंस निकाल सकते हो। देखो भाई साहब कैसे आएगा, कैसे आएगा ये क्वेश्चन। सॉल्यूशन देखो अपने पास, अगर मैं इसका सॉल्यूशन देखना शुरू करूं तो मुझे क्या मिल जाएगा सर। पहली चीज, पहला पार्ट क्या करना है, मोलैरिटी निकालना है। तो मोलैरिटी क्या होती है सर, पहले वाला फॉर्मूला देखो, मोलैरिटी क्या होती है, strength upon molar mass of solute. तो strength upon molar mass of solute, solute कौन है तो आपको ही पता है NaOH। स्ट्रेंथ कितना है 100 divided by sir molar mass NaOH का कितना होगा 40। आंसर निकालूंगा 2.5 एम आ जाएगा। सर सेकेंड पार्ट अगर करने जाऊं तो स्ट्रेंथ निकालना है तो वो क्या होता है, molarity into molar mass of solute होता है, और वो कितना हो जाएगा टू इंटू फोर्टी होगा, और ये क्या हो जाएगा 80 ग्राम पर लीटर। सर ये क्वेश्चन अगर फॉर्मूला आता है तो with in second exam hall में कर दोगे, लेकिन अगर नहीं आता है ना तो फिर भैया दूर दूर तक कुछ नहीं होने वाला। फिर एग्जाम हॉल में सोच रहे होगे यार क्या निकालना है, कैसे निकालना है, कितना टाइम लगेगा। बेटर है यार एक सेकंड में अपना क्वेश्चन हो जाना है, एक सेकंड में क्वेश्चन हो जाना है, पक्का श्योर हो, एक सेकंड में क्वेश्चन हो जाना है, कर लोगे पक्का, ध्यान से देख लो अपने पास ये क्वेश्चंस हो जाएँगे। अब यही सेम चीज को देखो, अब जो जो चीजें पढ़ रहे हो ना उसको कनेक्ट करते जाओ। हमने मोल फ्रैक्शन पढ़ा था, स्ट्रेंथ पढ़ लिया, मोलैरिटी पढ़ ली, ये चीजें हमने पढ़ लिया। अब क्या होता है तो सर अब एक मोलैरिटी का ना एक बड़ा भाई आता है, मतलब छोटा भाई बोल सकते हैं, मतलब एक, एक सिंपल मोलैरिटी के कंडीशंस कैपिटल एम से रिप्रेजेंट करते, इसी का एक छोटा आता है अपने पास, उसको बोलते हैं मोलैलिटी। एक बड़े मियां है तो एक छोटे मियां है, और कुछ नहीं। बड़े मियां का भाव ज्यादा था, बड़े मियां को हमने इतना डिटेल में पढ़ा, कल से पढ़ते आ रहे हैं, अभी तक पढ़ते जा रहे हैं, लेकिन छोटे मियां जो होते हैं वो बड़े काम के हैं। छोटे मियां क्यों काम के हैं उसका भी रिलेशन बताऊँगा, और डॉक्टर बनने के बाद आपको फील भी होगा। ये स्मॉल एम से लिखते हैं भाई साहब, पहले बता रहा हूं, कैपिटल एम और स्मॉल एम में बहुत ज्यादा डिफरेंस है, ये केमिस्ट्री वाले को ही पता होता है। बोलते हैं ना कि यार डॉक्टर्स को पता होता है एक एम एल ज्यादा कर देगा इंजेक्शन में और एक एम एल कम कर देगा, उससे क्या क्या फर्क पड़ सकता है। सिमिलरली हमें ये पता होता है स्मॉल एम और कैपिटल एम बहुत बड़ा डिफरेंस है। कैसे, तो ध्यान से सुनना। कैपिटल एम क्या होता है, मोलारिटी। मोलारिटी अभी तक क्या पढ़ रहे थे कि sir moles of solute in 1 litre of solution, moles of solute in 1 litre of solution, यही पढ़ रहे थे। अब सर यहां पे भी ध्यान से सुनो, ये क्या बताता है, ये बंदे अलग लेवल पे आए, और इवन तुम डॉक्टर बनोगे ना तुम ये सॉल्यूशन ज्यादा प्रेफर करते हो, ये सॉल्यूशन तुम ज्यादा प्रेफर करते हो। रीजन कि ये टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होता है। अब तुम बोलोगे सर टेम्परेचर डिपेंडेंट कौन है, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट कौन है, अभी मत सोचो, मैं बताता हूँ कि कैसे होगा, उसके रीजंस भी बता दूँगा, ठीक है ना। तुम पहले ये बेसिक कॉन्सेप्ट पकड़ लो कि यार क्या-क्या हो सकता है पक्का। जैसे मुझे किसने बोल दिया कि सर मोलालिटी होती क्या है, तो सर ये देखना और क्या होता है, तो ये देखो अपने पास, it represents, it represents, it represents moles of solute, it represents moles of solute, moles of solute present in, moles of solute present in, sir moles of solute present in 1 kg या फिर 1000 gram of solvent, moles of solute 1 kg या 1000 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट। एक केजी या एक thousand gram, thousand gram of solvent में कितने मोल्स ऑफ सॉल्यूट है? पहला ऐसा बंदा आया, पहला ऐसा बंदा। अभी तक तुम जितना पढ़ रहे थे सब में सॉल्यूशन के रिस्पेक्ट में देख रहे थे, सिर्फ और सिर्फ यही एक क्वांटिटी है जो सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में देखती है। अदरवाइज आप कोई भी अपना पीछे का कोई टर्म उठा के देख लो, मास परसेंटेज हो, मोल फ्रैक्शन हो, वॉल्यूम परसेंटेज हो, सब कुछ, सब कुछ सॉल्यूशन के रिस्पेक्ट में था। ये टर्म इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में देखता है और सॉल्वेंट का वॉल्यूम नहीं देखता, सॉल्वेंट का मास देखता है, इसीलिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। छोटा सा कॉन्सेप्ट है लेकिन बहुत घाव करता है भाई साहब, बहुत ज़्यादा घाव करेगा, इसलिए बोला थोड़ा ध्यान से सुनना। मुझे क्या बोला गया कि सर एक काम करते हैं, सर ये क्या है, मोलालिटी क्या है, it represents moles of solute present in 1 KG या 1000 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट। 1000 ग्राम में कितने सॉल्वेंट में, 1000 ग्राम सॉल्वेंट में कितने सॉल्यूट है वो अपने पास क्या बताएगा, मोलालिटी। मतलब सर इसका फॉर्मूला देखोगे तो फॉर्मूला ये बन जाता है कि number of moles of solute, number of moles of solute, अगर मोलालिटी का फॉर्मूला कोई तुमसे पूछे, स्मॉल एम का फॉर्मूला पूछे, एक तो इन लोगों में एक तो नाम का बहुत सिमिलरिटी है, दूसरा स्मॉल एम और कैपिटल एम की सिमिलरिटी है, तो आधे क्वेश्चन तो इसलिए गलती हो जाते हैं। तो ये ध्यान रखना, बड़े मियाँ क्या है, अलग हैं, वो क्या है, डाइल्यूशन करेंगे, मिक्सिंग करेंगे, सब कुछ करेंगे, वो अलग कहानी थी। यहां क्या है, छोटे मियाँ क्या बोलते हैं कि भैया ये देखिए, यहां पे क्या लिखता हूं, मास ऑफ सॉल्वेंट लिखता हूं, डब्ल्यू ऑफ सॉल्वेंट लिखता हूं, किसके टर्म्स में, केजी के टर्म्स में। मास ऑफ सॉल्वेंट लिखता हूं किसके टर्म्स में, केजी के टर्म्स में। और ये मेरा पहला और आखिरी फॉर्मूला देख लो ध्यान से कैसा बन रहा होगा। सर इसका अपने पास ये देख लो, सर इसका यूनिट, इसका यूनिट देखो अपने पास, तो यूनिट क्या आ जाएगा, मोल्स पर केजी आ जाएगा, या फिर इसको हम लोग मोलल बोल देते हैं सॉल्यूशन को, या फिर स्मॉल एम से रिप्रेजेंट कर देते हैं। यूनिट देख लो, मोल्स पर केजी, मोलल या फिर स्मॉल एम से रिप्रेजेंट करेंगे। तो molality is nothing, number of moles of solute divide by mass of solvent, किसमें, केजी में। अच्छा सर, अच्छा सर ये हो गया, क्या रिप्रेजेंट करता है, तो sir moles of solute in 1 KG. थोड़ा ध्यान सुनना, अगर मैं कहीं ऐसा लिखता हूं, थोड़ा ध्यान से देखो अपने पास, टू एम लिखता हूं, two small M H C L aqueous solution लिखता हूं। भाई साहब थोड़ा सा रुकना और सोचना कि सर क्या कहना चाहते हैं और एग्जाम में इस कंफ्यूजन से कैसे बचना है। Two M H C L aqueous solution, बेटा ये गंवार आदमी को ना ये दोनों सेम लगेंगे। अब तुम खुद डिसाइड कर लो, अगर डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हो, अगर ये डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हो, सर दोनों तो सेम ही तो हैं, टू एम टू एम दोनों सेम तो हैं, पक्का सेम नहीं है ना? श्योर हो? सेम नहीं है इसीलिए क्योंकि सर एक किसी और चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, एक किसी और चीज को रिप्रेजेंट कर रहा है। सर ये इसमें, इसमें सिमिलरिटी है, क्या सिमिलरिटी है सर? दोनों में टू मोल्स ऑफ एचसीएल है सर, दोनों में टू मोल्स ऑफ एचसीएल है, इसमें भी दो मोल एचसीएल है, दोनों में टू मोल्स ऑफ एचसीएल है, लेकिन ये किसके रिस्पेक्ट में है? टू मोल्स ऑफ एचसीएल है, लेकिन ये किसके रिस्पेक्ट में है? Two moles of HCl is present in sir, is present in one KG, या फिर मैं बोल सकता हूँ थाउजेंड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट लिख सकता हूँ, सॉल्वेंट लिख सकता हूँ। इसके केस में क्या लिखूँगा? It is present in, it is present in sir thousand litre sorry ML या फिर वन लीटर ऑफ सॉल्यूशन लिख सकता हूँ। देख ले भाई कैसे करना है ये डिसाइड कर लो। Sir two moles of HCl is present in one KG या थाउजेंड ग्राम ऑफ सॉल्यूशन सॉल्वेंट, और यहाँ पे क्या हो जाएगा एक लीटर। वो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन के रिस्पेक्ट में बता रहा है और ये एक सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में बता रहा है। दोनों में डिफरेंस याद रखना, दोनों का डिफरेंस याद रखना, मोलालिटी क्या है, मोलारिटी क्या है, दोनों के बीच का डिफरेंस याद रखिएगा कि सर कैसे कर रहा हूँ। मुझे क्या बोला गया है, स्मॉल एम कैपिटल एम के बीच का डिफरेंस रिलेट करना है, स्मॉल एम और कैपिटल एम के बीच का डिफरेंस रिलेट करना है। आप देख लो, आप डिफरेंस रिलेट कर सकते हो क्या? आप देख लो अपने पास चीजें सोच सकते हो क्या? श्योर हो? Two moles of HCl is present in one KG या two moles of HCl is present in one litre या थाउजेंड एमएल ऑफ सॉल्वेंट, पक्का सॉल्यूशन हो जाएगा। श्योर हो? तो ये सब चीजें देख लो। मोलालिटी अपने पास ये है two M capital two M small two M, sure हो जाएगा। अच्छा सर ये इसको ज्यादा इतना प्रेफरेंस आप क्यों दे रहे हो? क्योंकि इसका रीजन है, इसका रीजन है। सर एक बात बताओ, अपने पास फॉर्मूलाज तो चलो ठीक है, अपने पास डिफरेंसेस रखो, लेकिन दो टाइप की चीजें होती हैं जहाँ, क्योंकि आप देखो दो टाइप के होंगे। मैं अगर ये लाइन लिखता हूँ ना, अगर मैं ये लाइन लिखता हूँ कि सर मोलालिटी जो होती है, molality is more preferred, more preferred, more preferred, sir ये ज्यादा प्रीफर होती है डॉक्टर्स को then molarity. Sir molality ज्यादा प्रेफर करते हैं as compare to molarity. Capital M से बड़े मियाँ को छोड़ के हम लोग छोटे मियाँ को ज्यादा प्रेफर करते हैं, और डॉक्टर बनने को तुम ज्यादा प्रेफरेंस इसी को दोगे। रीजन कि मान लो कोई सिरप बना रहे हो तुम, इंडिया में कोई सिरप बना रहे हो, उसका टेम्परेचर अलग है और इसका ऑस्ट्रेलिया में वो दवाई लेके गए, क्योंकि इंडिया वाले बहुत सारी दवाइयाँ बनाते हैं, तो यहाँ से दवाई मान लो हमने ऑस्ट्रेलिया भेजी या हम नॉर्वे भेजते, पता चला वहाँ टेम्परेचर अलग है, वहाँ टेम्परेचर अलग है, दवाई बनी हुई जाके खराब हो जाएगी। यहाँ पे अपने पास यहीं पे हम लोग क्या करते हैं, उसको ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं। रीजन कि सर मास चेंज नहीं करता टेम्परेचर के साथ, अगर मेरा मास 85 केजी है तो वो है, ऐसा नहीं गर्मी में बढ़ जाएगा सर्दियों में कम हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा। सर मास चेंज नहीं करता, चेंज क्या हो जाता है, वॉल्यूम। जैसे पानी है, अगर पानी यहाँ नॉर्मल टेम्परेचर पर रखोगे तो लिक्विड रहेगा, आप फ्रिज में डाल दो, फ्रीजर में डाल दो, वो सॉलिड हो जाएगा, उसको हीट में रख दो तो क्या हो जाएगा, वेपर बन जाएगा। तो सर क्या होता है, उसका वॉल्यूम चेंज हो जाता है, उसका क्या हो जाता है, वॉल्यूम चेंज करता है। तो दोनों में डिफरेंस है। सर ये ज्यादा प्रिफर्ड है क्यों, क्योंकि ये टेम्परेचर क्या होता है, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट होता है, और टेम्परेचर इंडिपेंडेंट क्वांटिटी को हम ज्यादा प्रीफर करते हैं एज कंपेयर टू ये टेम्परेचर डिपेंडेंट होता है।
टेम्परेचर डिपेंडेंट कैसे हो गया? तो टेम्परेचर डिपेंडेंट बिकॉज सर क्या हो रहा है, इसका volume changes with, volume changes with temperature, volume changes with temperature, temperature के साथ क्या होगा, वॉल्यूम चेंज होगा, एंड दैट्स वाई मोलैरिटी भी क्या होगी, चेंज होगी। सर इसीलिए मोलैरिटी को हम ज्यादा प्रेफर नहीं, जहाँ वॉल्यूम का टर्म आ गया, जहाँ भी वॉल्यूम का टर्म आ गया समझ जाओ वहाँ पे क्या है, वो टेम्परेचर डिपेंडेंट है। वो टेम्परेचर, जैसे स्ट्रेंथ की बात करते हैं, स्ट्रेंथ क्या है, टेम्परेचर डिपेंडेंट है। सर अगर मैं बात करूँ volume by volume, volume percentage की बात करूँ, वो भी क्या है, टेम्परेचर डिपेंडेंट है। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ मोल फ्रैक्शन या बात करता हूँ मास फ्रैक्शन, तो वो क्या है, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। क्यों? क्योंकि सर उसमें कोई वॉल्यूम का टर्म है ही नहीं, मास फ्लक्चुएट नहीं करता, मास सेम रहेगा, मास ऐसा नहीं होगा 10 ग्राम जाके वहाँ 20 ग्राम हो जाए, नहीं। अब ये मत बोला सर हमने तो सुना है कि मून पे जाते हैं तो मास चेंज, भाई वो मास नहीं है, वेट है, मास चेंज नहीं करता। मास ऐसा होता तो सब लोग पतले, मुंह पतले होने के लिए कहाँ जाते हैं, डॉक्टर क्यों जाते हैं, स्पेस चले जाते हैं। इलॉन मस्क को बोलते भाई साहब एक फोन, एक, एक रॉकेट अरेंज कर दीजिए, मार्स से पहुँचा दीजिए सर, यहाँ पे 80 केजी है, वहाँ जाके 16-17 केजी हो जाएँगे, फिर नीचे आ जाएँगे। ऐसा थोड़ी ना होता है भाई, ऐसा नहीं होता। वहाँ पे क्या चेंज होता है, मास चेंज नहीं करता, वहाँ वेट चेंज होता है, बिकॉज ग्रेविटेशनल जी की वैल्यू क्या हो जाती है अपने पास चेंज कर जाती है। तो सिमिलरली यहाँ पे सर ये क्या है, टेम्परेचर डिपेंडेंट है, इसीलिए इसको हम ज़्यादा प्रेफरेंस नहीं देते, बिकॉज इंडिया की दवाई पता चला ऑस्ट्रेलिया पहुँची, नॉर्वे पहुँची, दवाई खराब हो गई, रीजन वो टेम्परेचर चेंज हो गया। लेकिन ये दवाई रहेगी तो टेम्परेचर इंडिपेंडेंट रहेगा, आराम से आराम से जा रहा है, कोई दिक्कत नहीं। डॉक्टर्स भी यही प्रेफर करेंगे, आप भी यही प्रेफर करोगे आगे जाके। तो ये चीज़ ध्यान रखना। मोलालिटी हो, मोलारिटी हो, दोनों के बीच का डिफरेंस याद रखो। दूसरा एक एक केजी सॉल्वेंट के रिस्पेक्ट में बताता है और दूसरा सर एक लीटर सॉल्यूशन के रिस्पेक्ट में बताता है। अब, अब थोड़ा ध्यान से देखना, अब मैं फिर से फॉर्मूला लिख रहा हूँ, स्मॉल एम मोलालिटी का फॉर्मूला, मोलालिटी का फॉर्मूला मैंने लिखा number of moles of solute divided by mass of solvent. Sir किसमें लेना है, केजी में लेना है। अब लेकिन किसने बोला सर मैं तो ग्राम में दे दूँगा तो, तो भाई कुछ नहीं, number of moles of solute divided by mass of solvent, mass of solvent sir ये ग्राम में अगर दोगे तो उसको कितने से डिवाइड करना पड़ेगा, 1000 से। तो फॉर्मूला क्या आ जाएगा, number of moles of solute into thousand upon mass of solvent, किसमें, ग्राम में। किसने बोला सर और कुछ चेंजेस कर सकते हैं? यस कर सकते हैं, क्यों नहीं कर सकते भाई, तुम्हारे हाथ में फॉर्मूला, जितना चाहो उतना टेढ़ा मेढ़ा करते रहो। हाँ मेरे से कोई पूछेगा तो मैं बेसिक फॉर्मूला जानता हूँ, मैं बेसिक फॉर्मूला जानता हूँ कि ये एक फॉर्मूला यूज करने वाला हूँ। दूसरा मुझे किसने बोला सर और कोई यूज करने वाले हो, तो हाँ मैं एक और फॉर्मूला यूज कर सकता हूँ। थोड़ा ध्यान से देखना, कल ही पढ़ा है सॉल्यूट और सॉल्वेंट किसको बोलते हैं, ये देख लेना। Number of moles of solute किसको बोलते हैं, sir number of moles of solute निकालने जाओगे तो ऐसे ही निकालोगे ना, into thousand upon, into thousand upon mass of क्या लिखने वाले हो, सॉल्वेंट लिखने वाले हो, किसमें, ग्राम में। तो सर ये भी एक फॉर्मूला है जो हम सब लोगों को याद रखना है। बार बार ये क्वेश्चन आएगा, बार बार ये क्वेश्चन आएगा, बार बार ये क्वेश्चन आएगा और आपको यही रिमेंबर करके रखना है। ये यार बार बार ये क्वेश्चन आएगा और आपको ट्वेल्थ क्लास तक के जब तक हम फिजिकल कर रहे हैं तब तक ये दो फॉर्मूलाज जो जो मैंने बॉक्स बनाए वो दोनों फॉर्मूलाज पक्का ये चीजें कर लोगे। Molality is nothing, mass of solvent solute divide by molar mass of solute into thousand upon W of solvent. पक्का सर क्वेश्चंस कर लोगे? क्वेश्चंस ट्राई करें क्या? इसकी मोलालिटी क्वेश्चन इस साल का क्वेश्चन आया, NEET 2022 का एक क्वेश्चन है पक्का। NEET 2022 का एक क्वेश्चन करते हैं, NEET 2022 का एक क्वेश्चन करते हैं और कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स अपना फिनिश ही होने वाला है, बस यही लास्ट कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स है, इसका छोटे छोटे रिलेशंस है वो निकालते रहेंगे। ये देखो बेटा अपने पास एक क्वेश्चन करते हैं, जैसे मान लो ये क्वेश्चन दे दिया गया सर, ये क्वेश्चन दे दिया गया, सब लोग फॉर्मूला लिख चुके हो, आप ट्राई करने की कोशिश करो, सब लोग फॉर्मूला लिख चुके हो, आप ट्राई करने की कोशिश करना, सब लोग फॉर्मूला लिख चुके हो, आप कोशिश करो, आप कोशिश करो भाई साहब, और जबरदस्त वाली कोशिश करो। सर क्या बोल रहा है, केसीएल का मास चाहिए, केसीएल का मास चाहिए भाई साहब, कितना ऐड करना है, 75 ग्राम वाटर है, सॉल्यूशन की मोलालिटी दी गई है, अच्छा सर मोलालिटी दी गई है, मतलब कौन सा फॉर्मूला लगा दें सर, ये वाला फॉर्मूला लगा दे क्या सर, ये वाला फॉर्मूला लगा दे क्या, क्यों? अरे क्योंकि सर बाकी सब कुछ दिया हुआ है, बाकी सब कुछ दिया हुआ है, सिर्फ और सिर्फ क्या निकालना है, यही तो निकालना है, बाकी देखो सब कुछ दिया हुआ है। अब तुम बोलोगे sir molar mass of solute नहीं दिया है, अरे बेटा ये चीज़ तो अब भूल ही जाना यार, ये चीज़ तो तुझे खुद भी पता है सर केसीएल के पोटेशियम का 39, ये 35.5 कितना हो जाएगा, 74.5 हो गया। सर केसीएल का मास आ गया। सर ये कितना दिया है, जीरो, सॉरी जीरो नहीं, 2.25, इसकी वैल्यू कितनी दी है 2.25 is equals to 2.25 is equals to क्या हो जाएगा सर, आ, कितना मास है नहीं पता, मास ऑफ केसीएल नहीं पता, इसका वैल्यू कितना है 74.5 इंटू थाउजेंड डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा 75। सर डब्ल्यू ऑफ केसीएल कितना आ जाएगा, अगर मैं डायरेक्ट लिखना चाहूँ 2.25 into 74.5 into 75 divided by कितना हो जाएगा, 1000 हो जाएगा पक्का। अब एक सिंपल सी चीज़ है, आप थोड़ा सा कैलकुलेशन करके देखोगे तो कैलकुलेशन करके आपको चीज़ें मिलनी शुरू हो जाएँगी। कैलकुलेशन करोगे अप्रॉक्सीमेटली, अप्रॉक्सीमेशन लगा दो यार, मेरे हिसाब से तो अप्रॉक्सीमेशन मैं बहुत फास्ट करना जानता हूँ और मैं चाहता हूँ आप सब लोग भी वही जाने, आपको अलग से कुछ नहीं करना। एक सिंपल चीज बताता हूँ, जिन लोगों को लगता हो सर अब कैसे आंसर निकालूँगा, अप्रोक्सीमेशन करना यहाँ बहुत आसान है। क्यों? क्योंकि सारे ऑप्शंस में ना बहुत ज्यादा गैप है, एक 1.25 ग्राम है, एक 125 ग्राम है, एक 12 पॉइंट। देख बेटा कैलकुलेशन कैसे आसान करेगा एग्जाम हॉल में, थोड़ा सीख फिर बाकी ठीक है, अगर नहीं होगा तो कोई बात नहीं, आप ऐसे ही सीखने की कोशिश करो। ये दो डेसिमल और एक डेसिमल नीचे आएगा तो नीचे कितना हो जाएगा 1000। एक सिंपल सी मैथ्स की कैलकुलेशन, 25 से ये 3 टाइम्स, ये कितना हो गया 40 टाइम्स। सर अगर मैं ध्यान से देखूँ तो अगर देखोगे अपने पास तो यहाँ पे ये 5 से करने की कोशिश करो तो ये 5 से कितना हो गया 8 टाइम्स, और ये कितना हो गया अपने पास 5 से करोगे तो सर 5 4 जा, और ये कितना हो जाएगा 45 पक्का। अब थोड़ा ध्यान से देखना मैं कैसे कैलकुलेशन कर रहा हूं। 8 से इसको मल्टीप्लाई, इसको तो कर ही सकते हो, 8 से इसको डिवाइड कर दो, 8 से इसको डिवाइड कर दो, 45 से कितना हो जाएगा, 45 से कितना हो जाएगा, अगर मैं इसको डिवाइड कर देता हूं या 45, हाँ 45 को डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा 5 पॉइंट, कितना आ जाएगा 5 पॉइंट, 5 पॉइंट कितना आ जाएगा, Five point six, five point six into कितना करने वाला हूं, थ्री डिवाइडेड बाई क्या करने वाला हूं, थाउजेंड। देख बेटा इसकी वैल्यू देखेगा तो ये कितना हो जाएगा तेरे पास 0.745। अब एक सिंपल चीज, इसकी वैल्यू देखेगा तो ये कितना हो जाएगा अप्रोक्सीमेटली 18 के आसपास। 18, देख मैं कोई कैलकुलेशन नहीं कर रहा हूं, एग्जाम हॉल में आंसर टिक करना जान रहा हूं। 18 का 75% मतलब 18 से कम रहने वाला है, 18 से कम रहेगा, 18 से कम वाली वैल्यू कौन सी है सर, ये आंसर आ जाएगा बस। मुझे नहीं पता एग्जैक्टली कैसे कैलकुलेट करूंगा, एग्जैक्ट वैल्यू कब आएगी, बट मैं एग्जाम हॉल में ये छोटा सा राउंड ऑफ कर कर अपना काम कर लूंगा, अपना राउंड ऑफ कर करके काम कर लूंगा, हो गया सर। इसको 18 ले लूंगा और ये क्या हो जाएगा, 18 का 75% कर लो। बाकी जिसको लगता है कि नहीं सर मेरे से ये सब नहीं होता है, तो भाई आप कोई बात नहीं, आप अपना टाइम दीजिए, फिर या तो सीख लीजिए, नहीं तो फिर टाइम दीजिए, क्योंकि आपको राउंड ऑफ करना है। यहाँ देखो इतना बड़ा बड़ा गैप है, इन सब के बीच इतना बड़ा बड़ा गैप है, तो आप राउंड ऑफ करते जाओ, इनको राउंड ऑफ करोगे आपका आंसर आएगा, क्यों नहीं आएगा, करके तो देखो, पक्का हो जाएगा सर। तो मोलारिटी अपने पास, मोलालिटी, मोलालिटी का चलो एक काम करते हैं, मोलालिटी का एक और चीज क्या पढ़ी हम लोगों ने, मोलालिटी से आप क्या क्या कर सकते हो सर। मोलालिटी का एक क्वेश्चन और देखो, ये तो चलो ये हो गया इस साल का, अभी जाते जाते NEET 2022 का, इसके बाद की चीजें अगली क्लास में करेंगे, कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स का वहां पे लास्ट में कुछ फॉर्मूलाज रिलेट करेंगे, वो भी करेंगे। लेकिन हाँ अभी लास्ट क्वेश्चन NEET 2022 का सब लोग करके दिखाओगे। NEET 2022 का क्वेश्चन सर कौन कौन करने को तैयार बैठा है इस साल का क्वेश्चन सर, इस साल का क्वेश्चन करके देख ले बेटा, इससे इजी क्वेश्चन हो नहीं सकता था mol concept में कि सर क्या बोला जा रहा है। एक मोलल सॉल्यूशन है, एक मोलल सॉल्यूशन है जिसमें 0.5 मोल्स ऑफ सॉल्यूट है, जिसमें 0.5 मोल्स ऑफ सॉल्यूट है, बताइए कितना ग्राम सॉल्वेंट होगा। एक बात बताओ भाई, एक बात बताना, जिन लोगों को बेसिक्स डेफिनेशन आती है, एक बात बताना, मैं ऐसा लिख सकता हूं क्या, एक मोलल सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है कि sir one mole of solute is, one mole of solute is present in, one mole of solute is present in one KG of, या फिर वन केजी ऑफ सॉल्वेंट, या फिर मैं बोल सकता हूं वन केजी के बदले थाउजेंड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट, ये लिख सकता हूं पक्का सर। अभी लिखना सीखा है, अभी लिखना सीखा है, सोचना अभी लिखना सीखा है और अभी इसके ऊपर इस साल का क्वेश्चन है, ज्यादा दूर भी नहीं जाना, NEET 2022 में आया हुआ क्वेश्चन है। देख कैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। एक मोल किसमें प्रेजेंट है, थाउजेंड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट में, एक मोल थाउजेंड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट में प्रेजेंट है। अब एक बात बताओ ना, एक बात बताना, एक मोल थाउजेंड ग्राम में प्रेजेंट है, कुछ लोग देखते ही टिक कर दिया, पता चला पहला ऑप्शन। देख जितना तू गलत सोचेगा ना उतना आंसर दिया होगा। फिर किसने दिमाग लगाया, बोला कि नहीं सर एक काम करते 0.5 मोल करते, तो एक मोल का मतलब इतना है तो 1000 से क्या हो जाएगा, इसको भी 0.5 से मल्टीप्लाई करेंगे सर ये क्या आ जाएगा 500 ग्राम। ऐसे तो तुम खुद भी करना चाहो तो बिना किसी कैलकुलेशन के, बिना पेन उठाए ये क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते थे, 500 ग्राम ऑफ सॉल्वेंट आसानी से निकाल सकते थे। लेकिन कुछ लोग हो सकते हैं, कुछ लोग, अच्छा देखो और क्या गलतियां हो सकती है सर, एक और गलती हो सकती है, पता है क्या सर, कुछ लोग होते हैं 500 सौ एमएल ऑफ सॉल्वेंट भी टिक कर सकते हैं, क्योंकि बहुत फास्ट जब कैलकुलेशन करते हो ना आपके दिमाग में आता है अच्छा पानी तो है, पानी के इसमें क्या हो जाता है, हाँ हाँ ठीक है यार बस सेकंड ऑप्शन टिक कर दिया। फर्स्ट ऑप्शन जिसने टिक किया इसका मतलब उसने क्वेश्चन सही से नहीं पढ़ा, उसको कॉन्सेप्ट आता था, उसने क्वेश्चन सही से नहीं पढ़ा। सेकंड ऑप्शन जिसने टिक किया, भाई साहब आपको किसने बोला पानी है, किसने बोला पानी है कि सर पांच सौ एम एल मांग लेते, किसने बोला ही नहीं। थर्ड क्वेश्चन जिसने टिक किया बेटा वो सिलेक्शन के पास है, तो देख लो अपने पास इस साल का क्वेश्चन देख लो, इस साल का क्वेश्चन देख लो कि भैया इस साल का क्वेश्चन मैं कैसे कर सकता हूं, किस तरह से कर सकता हूं, ये साल का क्वेश्चन अपने पास कैसे कर सकते हैं, किस तरह से कर सकते हैं, ये देख लेना और मुझे बताना कि सर अब, अब अपने पास, अब अपने पास मैं कोई भी फर्दर कुछ भी पूछा जाए कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स में बेटा मैं आपको अभी तक कितने बता चुका हूं, टेन कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स, दस कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स बता चुका हूं, कौन कौन से मैं आपको याद भी दिला देता हूं। और आपको अब फिर से अभी एक बार, एक बार आप देख लो अपने पास volume by volume, W by V, V by W, ये चार के पेयर्स बताए हैं। फिर मैंने फ्रैक्शन वाले तीन टर्म्स बताए हैं, और अब स्ट्रेंथ हो गया, मोलारिटी हो गई और स्मॉल एम हो गया, स्ट्रेंथ हो गया, मोलारिटी हो गई, स्मॉल एम हो गया, ये टोटल दस टर्म्स बताए। अब एक काम करेंगे, आज की क्लास में बस इतना ही करेंगे। डीपीपी आज की क्लास बहुत सारी पढ़ी होंगी, क्वेश्चंस पढ़े होंगे। मॉड्यूल में आप कंसंट्रेशन टर्म्स कर सकते हो। मॉड्यूल में आप जाओगे उसमें टॉपिक वाइज में, मॉड्यूल के टॉपिक वाइज क्वेश्चंस में जाओगे तो मॉड्यूल के टॉपिक वाइज क्वेश्चंस में आपको मॉड्यूल का अगर होमवर्क में बोलूं तो आप मॉड्यूल में होमवर्क में जाके कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स करके होगा उसको जाके अटेम्प्ट कर सकते हो। ठीक है, मैं होमवर्क और बोलूं तो मॉड्यूल में आपको कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स के, कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स के, सर स्टोइकियोमेट्री के मत करना, कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स के जो भी क्वेश्चंस होंगे उसको अटेम्प्ट कर सकते हो, पक्का कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स के क्वेश्चंस भी अटेम्प्ट कर सकते हो। दूसरी चीज डीपीपी आपको पूरी पूरी अटेम्प्ट करनी है क्योंकि आपको छोटे छोटे फॉर्मूलाज के क्लियरिटी आ जाएगी, क्वेश्चंस करने। अगली क्लास में सर ये सारा कुछ यूज करके नए नए फॉर्मूलाज बनाएंगे, नए नए कॉन्सेप्ट सीखेंगे और कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स जैसे ही खत्म होगा उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में शुरू करेंगे स्टोइकियोमेट्री, जो कि सबसे इंटरेस्टिंग और बिना किसी फॉर्मूले के बेताज बादशाह बन के जाओगे तुम स्टोइकियोमेट्री के। अगली दो तीन क्लासेस में ये चैप्टर अपना फिनिश होगा। कुछ लोगों को ये भी सर कब फिनिश होगा, भाई पहला चैप्टर है और अच्छे से मैं चाहता हूं आपका बेस अच्छा बन जाए सो that कि अगले वाले चैप्टर्स में आपको टाइम ज्यादा ना लगे, तो इसलिए मैं आपको थोड़ा सा टाइम लेके करा रहा हूं। चीजों को थोड़ा और अच्छे से करने की कोशिश करेंगे, साथ साथ में प्रैक्टिस करते जाइए जितना हो सकता है बेटा ना, जितना हो सकता है आप उतनी प्रैक्टिस करने की कोशिश करो, क्वेश्चंस करो। हो सकता है सर कभी-कभी क्या होता है कि सर बहुत फॉर्मूलाज हैं, बेटा आप अपने शॉर्ट नोट्स बनाओ, आप अपने अपने शॉर्ट नोट्स बना के कमेंट बॉक्स में बोल सकते हो कि सर मैंने शॉर्ट नोट्स बना लिए। अभी कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स कल आपका फिनिश होगा और उसके ऊपर कल हम लोग ना क्या करेंगे, जो भी ये दस पढ़े हैं ना उनको आपस में रिलेट करेंगे और उसके ऊपर बहुत ही अच्छा अगर कोई क्वेश्चन पूछेगा, अगर बोलता है ना कि नीट में टॉपर्स का, अगर बोलते हैं ना जिससे सिलेक्शन अपना रैंक अपना टॉप टेन में आ सकते हैं, वो वाले क्वेश्चन भी अगर पूछे गए तो वो भी मैं कर सकता हूं।
ये कल हम लोग ये काम करेंगे, कल इसके ऊपर अच्छे से डिस्कशन करेंगे और चैप्टर का थर्ड पार्ट अच्छे से फिनिश करेंगे, that is concentration term. और कल की ही क्लास में फोर्थ पार्ट भी शुरू हो जाएगा, that will be आपका क्या हो जाएगा, फोर्थ पार्ट will be, आपको मैं बोलूं तो फोर्थ पार्ट हो जाएगा स्टोइकियोमेट्री। तो कल की क्लास काफी इंटरेस्टिंग है, काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो I hope सब लोग अभी तक इंजॉय कर रहे होंगे। और थोड़ा सा जिन लोगों को भी लगता है थोड़ी आप राइटिंग स्पीड बढ़ाओ थोड़ा सा यार, देखो क्योंकि बहुत सारी चीजें करनी है ना, मैं चाहता हूं कोई क्वेश्चन आपका ना छूटे, इसलिए मैं थोड़ा टाइम ज्यादा लगता है या टाइम ज्यादा लेता हूं आपसे, क्योंकि मुझे पता है यार मेरा, मैं नहीं चाहता कि मेरा स्टूडेंट ये बोले सर आपने इस टाइप के क्वेश्चंस नहीं डिस्कस किए, इस टाइप के क्वेश्चंस डिस्कस नहीं किए, या मैं कहीं मॉड्यूल कर रहा था, कहीं कर रहा था तो फंस गया था, इसलिए मैं थोड़ा इतना टाइम ले रहा हूं। तो प्लीज सब लोगों से सपोर्ट की उम्मीद कर सकता हूं। और I hope सब लोग बहुत ही अच्छा करते हो, बहुत ही अच्छा कर रहे हो। मतलब मुझे लगता है कि एक दो लोगों को छोड़ के बाकी सभी लोग अच्छा ही कर रहे हो, ठीक है ना। पूरा यकीन मैं तुम पे कर रहा हूं, तुम भी अपने आप के ऊपर यकीन करो और करने की कोशिश करो। ट्राई करते हैं, अगली क्लास में कॉन्सेंट्रेशन टर्म्स फिनिश करने के लिए मिलते हैं और स्टोइकियोमेट्री शुरू करेंगे। तब तक पढ़ाई करते रहो, एंजॉय करते रहो।